हाँ बच्चों, कैसे हो? मैं Shrawan CLC Sikar से, ठीक हो डियर? आज हम फिर Capacitance और current electricity revise NEET physics in 40 hour कहें या Physics Punch कहें, इसका तेरहवां episode आज आपके लिए शूट करने जा रहे हैं। आज 7 जून 2020 है। दोस्तों मैं एक बात कहना चाहता हूं, फिर से हर वीडियो में कहना चाहता हूं कि कोई बच्चा कोई वीडियो देखता है, कोई बच्चा कोई वीडियो देखता है। बेटा जी, आपके अपने CLC ने इस लॉकडाउन के दौरान जो आपके लिए बहुत पॉजिटिव काम किए, वो पहला काम है 2013 से 13 टू 19, 13 से लेके 19 तक के NEET के प्रीवियस पेपर का सॉल्यूशन Topic वाइज, ताकि आपको ये पता लगे कि किस Topic से वेटेज कितना है और किस सीक्वेंस में क्वेश्चन आते हैं। तो 13 से लेके 19 तक के प्रीवियस पेपर के वीडियो सॉल्यूशन CLC Sikar के यूट्यूब चैनल पे अपलोड हो चुके हैं, केमिस्ट्री के भी, फिजिक्स के भी, बायोलॉजी के भी। फिर फिजिक्स थोड़ा सा अपन मानते हैं कि हैवी सब्जेक्ट होता है, या यूं कहूं बायोलॉजी और केमिस्ट्री तो CLC का बच्चा बायोकेम डीटीएस के थ्रू बहुत अच्छा कर चुका होता है। तो Physics Punch के माध्यम से हमने 20 Topic बढ़ाए फिजिक्स पूरी के, हर Topic के 45 क्वेश्चन, पहले में से 42 क्वेश्चन एक में, बाकी 45 क्वेश्चन है। तो ये राउंड फिगर में 900, 900 क्वेश्चन का एक वीडियो सॉल्यूशन आप तक हम पहुंचाएंगे। 12 के पहुंचा चुके हैं, तेरहवां आज शूट करने जा रहा हूं, क्लियर? और ये अगले 5-7 दिन में आपके पास सारे आ जाएंगे। हम कोशिश करते हैं कि 2 दिन में एक वीडियो अपलोड करें ताकि आप उसको देख भी लें। हम एक दिन 3 अपलोड कर देंगे, आप देख ही नहीं पाएंगे, तो उसका व्यूवरशिप भी खत्म हो जाती है। दूसरा दोस्तों, आप सब जानते हो कि आपके अपने CLC ने 4 जून से NEET और JEE दोनों एग्जाम्स के लिए डेली टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर दी। रोज एक Topic का टेस्ट, दोस्तों बहुत बड़ी बात है। 4 को टेस्ट हुआ, 5 को हुआ, 6 का हुआ, आज बात मैं कर रहा हूं 7 जून संडे को आज फुल सिलेबस टेस्ट हो रहा है। तो याद है ना, सोमवार से लेकर शनिवार तक Topic का टेस्ट होगा, संडे को फुल, फुल का मतलब कंप्लीट NEET का टेस्ट होता है। JEE की बात करें तो आपका दोस्तों, तो उस दिन उसका टेस्ट एक दिन छोड़ एक दिन होता है। 4 को टेस्ट हुआ, फिर 6 को टेस्ट हुआ, फिर 8 को टेस्ट होगा, संडे को तो मेजर होना ही है। उसके जिस दिन टेस्ट, 2 टेस्ट है, एक JEE मेन पैटर्न का और एक JEE एडवांस पैटर्न का। उनके जो संडे बीच में जितने भी आएंगे 18 जुलाई तक, वहां JEE पैटर्न का फुल सिलेबस टेस्ट होगा। क्लियर? तो ओके डियर, मैं मानता हूं कि आप स्वस्थ हैं, मस्त हैं, प्लीज अपने रिजल्ट को मॉडिफाई कर सकते हैं। अभी अगले 45 दिन में आप अपने रिजल्ट को पूरा चेंज कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आप जानते हैं CLC के सारे बच्चों के अपने व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं, उन बच्चे डाउट पूछते हैं। शाम को 7 बजे के बाद उस व्हाट्सएप ग्रुप में डेली टेस्ट के पेपर की पीडीएफ फाइल आ जाती है। क्लियर? यदि आप नॉन सीएलसीएन हैं या सीएलसीएन हैं, यदि आप CLC के व्हाट्सएप ग्रुप पे नहीं जुड़े हुए हैं तो प्लीज अपना नाम, CLC रोल नंबर या आप नॉन CLC, नॉन सीएलसीएन, NEET या आईआईटी और अपना व्हाट्सएप नंबर जिसको ऐड करवाना है, ये सब लिख के आप मेरे नंबर पे double nine two eight seven three double eight double eight पे व्हाट्सएप कर दें, हम आपको जोड़ देंगे। वहां क्या क्या आता है, जैसे ये Physics Punch है, इन सब की पीडीएफ फाइल वहां आएगी या आ चुकी।
2013 से 2019 के Topic वाइज क्वेश्चंस की पीडीएफ फाइल वहां जा चुकी है। ऐसे ही IT के लिए तो ये जुड़े हुए हैं तो आपको पता है, और नहीं जुड़े हुए हैं तो आप जुड़ जाएं भाई, इसमें हम सबको जोड़ना चाहते हैं। वहां डाउट भी बताए जाते हैं। हर डेली टेस्ट सीरीज की रैंक शाम को आ जाती है 9 बजे के आसपास। हर डेली टेस्ट सीरीज की ठीक 7 बजे से लेकर 7:10 के बीच हम लोग पीडीएफ फाइल अपलोड कर देते हैं। ये सारी सुविधाएं आपके अपने CLC दे रही है। और इससे बड़ी सुविधा यह है कि मैं खुद डेली शाम को 6:30 CLC Sikar के फेसबुक पेज पे लाइव आता हूं। 22 मार्च को दोस्तों स्टार्ट हुआ था, आज 7 जून की बात बोल रहा हूं। 75 दिन से मैं लगातार मेरे हर बच्चों से बात कर रहा हूं। शायद कोई संस्था पेरेंटल केयर इससे ज्यादा कर नहीं सकती, इसलिए हमें CLC के टीम के मेंबर होने पे फख्र होता है कि हमारे बच्चों के साथ, टीम के साथ हम लोग काम कर रहे हैं। ओके डियर, तो बात शुरू करें। ओके थैंक यू। आज वो पहला क्वेश्चन क्या है, पढ़ा क्वेश्चन पढ़ लिया पूरा? चलो अगला साहब कहता दोस्तों, uniform wire resistance 36 ohm is bent in the form of circle, the effective resistance of between A and B. देख भाई, एक तार है जिसका कंप्लीट का रेजिस्टेंस कितना बच्चे, 36 ओम, पक्का है। अब ये 30 डिग्री एंगल पे है, तो ये इस वायर का कौन सा हिस्सा हुआ है? आजा यार, 360 को 30 से मल्टीप्लाई कर दे, ये इसका 12वां हिस्सा नहीं हो गया क्या? तो टोटल का 36 है, 36 को अपन 12 से डिवाइड करें डियर, तो एक का कितना हुआ, 3 ओम। तो हकीकत ये क्या हो गया, ये दो वायर हो गए ऐसे पैरेलल क्रम में। कैसे? एक वायर का रेजिस्टेंस 3 ओम और दूसरे का 33 ओम। ओ लड़के, ओ बटू, कुल कितना था 36, यहां कितना बचा 3। क्यों बचा 3? क्योंकि इसका कौन सा हिस्सा बचा, 12 हिस्सा, 12वां हिस्सा बचा। 36 को 12 से भाग दे 3, तो 33 और 3 अब क्या हो गए, पैरेलल। बस अब दो चीज जब पैरेलल हो जाती हैं तो अब इतना तो कर सकता है यार, 3 मल्टीप्लाई 33 अपॉन 3 प्लस 33, तो तेरे लिए पूरा कर दूं, 3 मल्टीप्लाई 33 अपॉन 36, ये तेरा 12। अब 33 को डिवाइड के 12 से, बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, दो और तीन के बीच है, तो दो और तीन के बीच एक ऑब्जेक्ट है भाई, आंसर आ गया। बोल हाँ ना, थैंक यू. आओ भैया क्वेश्चन नंबर 2। देखो दोस्तों, पढ़ो इस क्वेश्चन को, पढ़ लिया, इसमें स्पष्ट पता लग रहा भाई ए व बी के बीच आपको पोटेंशियल डिफरेंस निकाल दे। ध्यान दे बच्चे, ये तेरा क्या है 2, ये इसके पैरेलल है, तो यहां भी क्या है 2 वोल्ट और यहां भी क्या है 2 वोल्ट। तो कहने का मतलब दोस्तों ये है कि यहां से यहां तक कितना है 2 वोल्ट है। अब ये 2 वोल्ट कुछ इसके सिरों पे डिवाइड होगा, कुछ इसके टर्मिनल डिवाइड होगा, कुछ यहां पर डिवाइड होगा। तो कहने का मतलब है 2 जो है वो 3 जगह डिवाइड होगा और वो 5 5 5 ओम है, इक्वल डिवाइड होगा। तो दोस्तों 2 मल्टीप्लाई वन बाई थ्री, तो two by three, two by three, तो यहां कितना टू बाई थ्री, यहां कितना टू बाई थ्री, तो ए और बी कितना हो गया फोर बाई थ्री। दोस्तों कितना हो गया four by three. Okay thank you बच्चों। ये जो क्वेश्चन था ना, लो इस पे आपको मैं एक बहुत अच्छी थ्योरी बता देता हूं, लो सुन लो, आ जाओ।
ध्यान दे क्लास, ये को वायर है, करंट ए से बी जा रही है, तो कहने का सीधा मतलब है ये हाई वोल्टेज है और ये लो वोल्टेज है। और मैं यहां पर इस ए और बी के बीच एक वोल्ट मीटर ऐड कर दूं और सपोज करो उसकी रीडिंग 10 वोल्ट है। इसका अर्थ समझो, क्या भाषा समझो, इसकी भाषा है ए से बी तक पहुंचते पहुंचते 10 वोल्ट की कमी हो गई, 10 वोल्ट का पतन हो गया, इसलिए इसको विभवांतर बोल दो, चाहे विभव पतन बोल दो, चाहे वोल्टेज ड्रॉप बोल दो, चाहे दोस्तों वोल्टेज डिफरेंस बोल दो। और दोस्तों यदि अगला कह दे ए की वैल्यू 16 वोल्ट है, तो दोस्तों बी की वैल्यू अपने आप क्या होगी रे, 6 वोल्ट। बात को सुनने की कोशिश कर, विभव का अंतर, difference of potential, high voltage से लो वोल्टेज, ए से बी के बीच कितनी रीडिंग आई, 10 वोल्ट। इसका मतलब ए से बी तक चलते चलते विभव में 10 वोल्ट की कमी हो गई, डीके हो गया। विभव पतन कहो चाहे विभवांतर कहो, बोलो हाँ या ना। अब अगला कहता है ए का पॉइंट का पोटेंशियल 16 वोल्ट है, बी तक जाते जाते कितना गिरा वो 10, कितना बचा 6। ये तरीका होता है निकालने का। ओके थैंक यू। हाँ डियर, ये एक सर्किट का एक पार्ट है और ये वास्तव में शानदार क्वेश्चन है। किरचॉफ का नियम लगा दिया करो, सीधी सी बात है। आप स्टार्ट ए से हो जाओ तो देखो दोस्तों वी ए, अब देख तू जा रहा माइनस से प्लस, ध्यान दे, तो माइनस से प्लस का मतलब क्या होता है, वृद्धि, तो इसको क्या करेगा 3 वोल्ट। ये करंट की डायरेक्शन में जा रहा है, अपन जानते हैं करंट की डायरेक्शन का मतलब क्या होता है, हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज, तो क्या हो गया नेगेटिव, कितना माइनस थ्री, इसके वोल्ट लगा दे। अब इधर फिर तेरा ये भी क्या है माइनस अट्ठारह वोल्ट इक्वल टू क्या हो गया वीबी। ध्यान दे, यहां तीन, यहां क्या है माइनस से प्लस, तो क्या आएगा प्लस। ये करंट की डायरेक्शन में, रटा मत मार, करंट की डायरेक्शन का मतलब क्या, हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज, तो खुद बता यार ज्यादा से कम पर आएगा, इसका मतलब क्या होता है, कमी तो होता है ना, बस। ओके डियर, ये तेरे कैंसिल आउट हो गए, इस ए को इधर लिया तो ये V A minus V B equal to eighteen volt. ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है भाई, एक बार फिर सुन ले, कोई कैलकुलेशन नहीं है। किरचॉफ का नियम लगाओ, स्टार्ट वी ए से हो जाओ और वीबी को इक्वल टू कर दो, करंट के साथ चलते हो तो उसको माइनस कर दो, करंट के अपोजिट चलते हो तो उसको प्लस कर देंगे, बैटरी में प्लस से माइनस जा रहे हो तो प्लस कर देंगे और प्लस से माइनस में आ रहे हो तो माइनस कर देंगे। ठीक है डियर, बैटरी में माइनस से प्लस जा रहे हैं तो प्लस होगा, और यदि अगला क्वेश्चन प्लस से माइनस की ओर आ गए तो माइनस कर देंगे। सीधी सी बात है यार, बड़ी संख्या से छोटी पे आओगे तो माइनस कर दो और छोटी से बड़ी पे जाओगे तो प्लस कर दो। क्लियर, थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 4 मेरा ऐसा मानना है या मेरा ऐसा अनुभव है, ये वो प्रश्न है जो या तो NEET में आते नहीं है। आगे तो जो घर की बात है, मैं टॉपर्स की बात नहीं कर रहा, वो तो सब कुछ कर देते हैं। बाकी जो एक सिलेक्शन रेंज का या 400 से 550 की रेंज का बच्चा होता है मार्क्स, वो इसको तभी कर पाता है जब उसको इसका साल भर में उसको एक या दो बार उसका देखा हुआ हो। ये जमीनी बात कर रहा हूँ भाई, मैं, मैं सात सोलह की बात नहीं कर रहा, वो सब कुछ आता है उसको, तो, तो एक दो क्वेश्चन सिली मिस्टेक गलत करके आता है। दोस्तों ध्यान सुन लो उस क्वेश्चन को, जो क्या कहता है, आप एक बार खाली करना पेज भाई। ये ऐसा कहता है दोस्तों, वो कहता एक गोला है ए, क्यों भाई, इसकी रेडियस है ए, दूसरा गोला है बी, इसकी रेडियस है बी, बस। अब अगला क्या कहता है, ये जो इसका बीच का कार्यक्रम है ना, यहां रो पदार्थ का इसने क्या भर दिया, मटेरियल। आप क्वेश्चन पढ़ो, आ जाओ क्वेश्चन में आ जाओ। साहब कहता है देर आर टू कॉन्सेंट्रिक, जगह सेंटर एक है, स्पेस ऑफ रेडियस ए, अगला साहब कहता है ए बी से बड़ा, सॉरी वापस करना, ए बी से बड़ा, गलत कर दिया अपन ने, ए बी से बड़ा है तो ये बी है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। अब वो क्वेश्चन की भाषा थी। अगला ए बी से बड़ा है तो वापस आना क्वेश्चन में, ए बाहर वाला बी अंदर वाला, आजा। अगला साहब कहता है डियर फिर the space between them is filled with a medium resistivity rho, then the resistance between the inner and outer coating of the medium. आजा भैया क्वेश्चन में आजा। देखो डियर बहुत प्यारा क्वेश्चन है। ये एक छोटा गोला है जिसकी रेडियस है बी, बड़ा गोला है रेडियस है ए, मटेरियल भर दिया दोस्तों जिसकी रेजिस्टिविटी क्या है आपकी रो। ओके डियर, अब अगला साहब कहता है बताओ भैया इसका रेजिस्टेंस क्या है। लो मत थोड़ा इसका फिर कलर चेंज कर लो दोस्तों। आप ऐसा करो, यहां पर एक ऐसा एक पार्ट बना लो छोटा, माना इसकी इससे डिस्टेंस कितनी है आर, और इसकी मोटाई कित, इसकी क्या है डी आर। क्लियर? बस ये तरीका होता है, एक अल्पांश ले लेंगे और इसका तो डियर अपन जब इसकी बात करेंगे तो हम जानते हैं आर इक्वल टू क्या होता है भाई, रो एल अपॉन ए, बोलो बोलो, रो एल अपॉन ए। अब इसका आर नहीं होगा, क्या होगा डी आर, रो तो रो है, एल क्या होगा रे डी आर, एरिया क्या होगा फोर पाई आर स्क्वायर. बता, बस यही सुंदरता है इस क्वेश्चन की। रुक जाए एक minute, R equal to rho L upon A, confusion नहीं हो रहा है। एल कौन है, लंबाई, तो लंबाई कौन है, मोटाई कितनी है डी आर, और कुल एरिया क्या हो गया फोर पाई आर स्क्वायर, कहने की आर छोटे वाला, बड़ा आर नहीं करते, और ये डी आर। अब आपको दोस्तों कंप्लीट निकालना है तो भाई साहब भाई साहब भाई साहब भाई साहब समाकलन कहां से कहां, बी से ए, बी से, ये गड़बड़ है भैया कि बी पहले, इसे मेरे हाथ में नहीं है, बी से ए, लोअर से upper, okay, rho D R upon four pi R square. बोल हाँ या ना? ठीक है डियर, तो ये तो इसको तो आर बोल देंगे, ले कोई दिक्कत ही नहीं, तो कंप्लीट आर हो जाएगा क्योंकि एक के सापेक्ष एक का इंटीग्रेशन करेंगे। ओके, अब आगे चल, मैं यहाँ तो कलर चेंज कर दूंगा, ये दिखने में थोड़ी सी दिक्कत देता कलर। अब देख दोस्त, ये तेरा आर इक्वल टू, देख लड़के, रो बाहर निकाल, फोर पाई बाहर निकाल, क्यों? रो कांस्टेंट है, फोर पाई कांस्टेंट है, और ये कहां से कहां है? बी से, ध्यान देना गलती मत करना, बी से ए, ये तेरा आर की power minus two R D R. भूल गया क्या? एक्स की पावर एन का क्या होता है integration? N plus one upon N plus one, पता है या ना? कर दूं? चल मिटा दूं इसको तेरे लिए मैं, ये तो नोट कर चुका है सारा। आजा, तो तेरे सामने R equal to rho upon four pi. अब देख भाई, ये कहां से कहां है? बी से ए है, आर की पावर माइनस दो, इसमें माइनस प्लस जोड़, ऊपर जोड़, तो तेरा क्या आएगा? R minus two plus one upon minus two plus one. पूरी मैं तेरे लिए पूरा कर रहा हूं, मैं माना तो टाइम वेस्ट कर रहा हूं, पर करना पड़ेगा मेरे को। मैं उस बच्चे लिए कर रहा हूं भाई जिसका स्कोर आज 400 से 500 के बीच खड़ा है। R equal to rho four pi, चल इसको भी तू बी से ए कह दे, ये तेरा माइनस है, ये माइनस, तो ये एक्चुअल में क्या हो गया? माइनस वन बाई are, ये ले हो गया। चलता जा चलता जा, तो R equal to rho upon four pi. एक काम कर, इस माइनस का बाहर निकाल दे एक बार यार, ठीक है। अब तू इसके अंदर आ जा, अपर माइनस लोअर, बोल बोल, अपर माइनस लोअर, तो अपर माइनस लोअर, ये माइनस वापस अंदर कर ले, चल मैं फालतू क्या तेरे लिए, तो रो बट्टे फोर पाई, इसको उठा यहां से, ये माइनस ये प्लस, ये तू ए बी तेरा लघुत्तम ले, तो ये क्या आएगा, यहां तो क्या आएगा बी, वहां क्या जाएगा A, it becomes A minus B. तो R equal to rho four pi A minus B upon A B. Answer आ जा भैया। ए लड़के, ए, इसको मिटा दो सॉल्यूशन को, ये तेरे सामने सॉल्यूशन आ गया, ये और घर की बात बताऊं क्या है, आखिर में इस प्रश्न का उत्तर अक्सर बच्चे याद ही रखते हैं, फिर भी मैंने तो पूरा सोल्व कर दिया। ओके, thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फाइव देखा जाए तो ये वो NEET के प्रश्न हैं जो एग्जाम में आते हैं और आने भी चाहिए। ये टॉपिक का कॉन्सेप्ट है टोटल, जो साफ कहता है the charge flowing in a conductor vary with Q equal to A T minus B T. साफ है, इसका मतलब चार्ज है ना वो समय के साथ वेरी कर रहा है यार। Okay, which of the following is incorrect. आजा भैया, देख लड़के, Q equal to क्या है रे, A T minus B T square. Current one दे रखी है तो जानता I equal I equal to क्या होता है, D Q by D T. ये ले D Q by D T, तो ये क्या होगा, A minus two B T. ध्यान दे class, I equal to A minus two B T, ये कांस्टेंट ये कांस्टेंट, समय हमेशा बढ़ता है समय के साथ दोस्तों, ये चीज बढ़ती जाएगी तो ये बढ़ती जाएगी तो घटती जाएगी, तो एक्चुअल में दोस्तों आई का मान क्या होगा इसमें, समय के साथ डिक्रीज होगा। बस अब पढ़ो, पढ़ा प्रश्न, धारा समय के साथ रेखीय रूप से घट रही है, धारा समय के साथ रेख बढ़ रही है, असत्य पूछा है, ये असत्य हो गया जी, बढ़ नहीं रही है घट रही है। क्यों घट रही है खुद देखना यार, देख टी नेगेटिव होने से रहा, ये साइन नेगेटिव रहेगा तो ए में से कुछ ना कुछ माइनस ही होना है यार, कुछ माइनस होना है तो आई की वैल्यू कम ही होनी। Okay thank you. Okay answer तो आपका आ गया, अब आपके लिए जो फर्स्ट तो गलत हो गया, अब आपको मैं थर्ड समझाऊं थर्ड कैसे होता है। अब थर्ड क्या कहता है, धारा का मान इस पे शून्य, तो कोई, कोई दिक्कत, धारा शून्य कब होगी, सीधी सी बात है यार, A minus two B two equal zero, तो तेरे सामने सामने यार T equal to A by two B, इसमें धारा क्या हो जाएगी, जीरो। आगे क्या कहता है, धारा माइनस टू बी की दर से परिवर्तित, आपके सामने माइनस टू बी की दर से परिवर्तित, क्यों टी एक हो दो हो, किससे मल्टीप्लाई होगा, टू बी से मल्टीप्लाई हो गया होगा अगला। Clear, okay thank you. हाँ तो डियर ये है एक बहुत कॉमन सा क्वेश्चन। अगला साफ कहता है किसी वायर की लेंथ और एरिया दोनों डबल कर दें, आ जाओ, तो सिंपल फॉर्मूला है। देखो फिजिक्स क्या कहती है कि आपको बेसिक बातें आनी चाहिए, R equal to rho L upon. अगला साफ कहता है, देखो इसको एक तरीका होता है, एल बी डबल ये भी डबल, तो कोई इंपैक्ट नहीं है ना, सीधी सी बात है। ये तो कॉमन क्वेश्चन हो गया, बात प्रश्न एग्जाम में ही आता है। एग्जाम में कई बार क्या आता है, किसी तार को खींच के स्ट्रेच करके डबल कर दिया। दोस्तों जैसे तार को खींच के लंबाई बढ़ाएंगे तो पतला होता जाएगा ना, तो एल तो बढ़ रहा है और ए घट रहा है, तो आर में इंपैक्ट दोनों का आता है बिना कहे। तो याद कर ले यार, यदि किसी तार को खींच के उसकी लंबाई को एन टाइम कर दिया जाए तो उसका रेजिस्टेंस एन स्क्वायर टाइम बढ़ जाएगा। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सेवन एक बहुत सिंपल प्रश्न है। देखो माना कि ये कोई एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, ओके, ऐसे इसका लंबाई एल एरिया एल, तो इसका एक फॉर्मूला बनता है, ये समझ गया, इसका फॉर्मूला बनता है I equal to N E A V D. सुन ले, I current है, ई चार्ज है, ए इसका क्रॉस सेक्शन एरिया है, वी डी वेलोसिटी है, और एन जो है, ध्यान सुनना, N not number of electron, N is electron density. देखा जाए तो यूनिट वॉल्यूम में पाए जाने वाले इलेक्ट्रॉन संख्या है जो मटेरियल बदलने के साथ बदलती है, एक मटेरियल चेंज नहीं होती। बस अब आ जाओ। और दोस्तों इस प्रकार के जो क्वेश्चन होते हैं ना, उसको थोड़ी पढ़ो। जो देखो कुछ डेटा वो चेंज कर रहा है, कुछ वो आपसे चेंज करवा रहा है, और किसी की वैल्यू आपसे पूछेगा, तो इक्वेशन एक बनाएंगे, इक्वेशन दो बनाएंगे, एक को दो से डिवाइड करेंगे। अगला साफ कहता भाई पहले धारा आई है, अपवहन वेग वी है, उसी पदार्थ, उसी पदार्थ का मतलब एन और ई तो खत्म हो गए, क्योंकि ई तो कोई चेंज होता ही नहीं है, एन भी चेंज हो गया। ड्रिफ्ट वेलोसिटी का मान क्या होगा? करंट चेंज कर दें और रेडियस चेंज कर दें लड़के, तो मेरा फॉर्मूला बन गया I one I to, A क्या होता है पाई आर स्क्वायर, तो कट जाएगा। तो दोस्तों R one upon R two का whole square multiply V one, V D हटा दूं इसका मैं, वी डी हटा दूं, V one by V two. Okay dear, बस अब तू खुद देख, I one क्या है आई, फिर आई टू क्या हो गया टू आई, आर वन क्या है आर, फिर आर क्या हो गया टू आर, इसका कर दे होल स्क्वायर, वी वन क्या है वी, और we to तेरे से अगला पूछ रहा है, बस इससे कैंसिल आउट, पूरा गुणा भाग कर ले, ये तेरे सामने क्या है वन बाई फोर और ये तेरे सामने क्या है वी अपॉन वी टू. तुझे दोस्तों इसको इससे टिका दे, तो ये we to इधर ले जा, तो ये वी बाई टू, ये ट्रांसफर क्या आ गया वी बाई टू। ये कॉन्सेप्ट अपने आप में। देख भाई सबसे बड़ी बात तो ये है कि तेरे को I equal to N E A V D याद नहीं है तो भैया नमस्ते, तेरे को मैं कुछ नहीं कर सकता। उसके बाद इक्वेशन एक बनाई, दो बनाई, डिवाइड कर दिया। ओके थैंक यू डियर. इसको ध्यान से देखो प्रश्न को, ये एग्जाम में आएगा, छब्बीस जुलाई को आएगा, देखना। तो क्या कहता है कि तीन तांबे के तार हैं जिनका मास एक तीन पांच, यानी एक तार एक किलो का है, एक तीन किलो का है, एक पांच किलो का है, लंबाई पांच तीन एक है। तो कॉमन सेंस की बात है, जिसका मास सबसे कम है उसकी लंबाई सबसे ज्यादा है तो सबसे पतला है। यार एक किलो का तार बनाया वो पांच मीटर का है और पांच किलो का तार बनाया एक मीटर का, कॉमन सेंस की बात है, मास ज्यादा लंबाई ज्यादा, ठीक है, तब तो बात बहुत अलग है, बट मास ज्यादा लंबाई कम तो अपने आप ही क्या होगा, वो मोटा होगा, क्यों मास तो फिक्स है ना। बस अब इसमें अगला साहब कहता है आर का रेशियो बताओ, सुनो सुनो ध्यान सुनो, R equal to rho L upon A. देखो भैया अगला क्या कहता है, लेंथ का अनुपात दे दिया और मास का अनुपात दे दिया, अगले ने एरिया नहीं दिया ना, भाई साहब एरिया उड़ा देंगे अपन, कैसे उड़ा देंगे, तरीका होता है D equal to M by V, बोल हाँ या ना, D equal to M by V, D क्या है डेंसिटी, अगला कहता है तांबा है वो चेंज नहीं होना, एम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या होता है वी, वी बोले तो बोल बोल वॉल्यूम, और वॉल्यूम दोस्तों हमेशा जानता क्या होता है एरिया गुणा लंबाई, बोल हाँ या ना, बोलना यार, ए उड़ा दे अल्ले ये ले, तो जहां ए लिखा हुआ है वहां क्या कर दे एम बाई एल। मेरे हाथ में नहीं है यार, मेरे पास नहीं एरिया, मैं क्यों दिमाग लगाऊं मेरा, बस तो मेरे सामने R equal to rho L की जगह एल, और जहां ए है वहां क्या आएगा एम, एक एल दोस्तों ऊपर चला जाएगा। अब आप देखो इसको मैं ऐसे कर सकता हूं R L square by M, बता हाँ या ना।
रो क्यों उठा दिया मैंने, क्यों कांस्टेंट है, तो R directly proportional L square by M हो गया। बोल बोल एग्री है, ए मिटा दूं पूरा, ये मिटा दिया। तो कहने का मतलब R directly proportional L square M है। ले कलर चेंज करो तेरे लिए सुंदर सा इसका मैं ये लाल कलर में करते हैं सुंदर सा। तो देख R one ratio R two ratio R three equal to L one square M one ratio L two square M two ratio L three square M three. L one क्या है, ओ वो वो रहा, तो ये कितना है पच्चीस, एम वन क्या है एक, एल टू क्या है तीन, तीन तीन नौ, एम टू क्या है तीन, एल थ्री क्या है रे एक, एम थ्री क्या है रे पांच। ये ले भैया, अब तो इसका पांच लघुत्तम ले तो ये पचपन पच्चीस एक सौ पच्चीस आंसर आ गया तेरे लिए। क्लियर है, ये काम का प्रश्न है। थैंक यू डियर। ये भी एक अच्छा कॉन्सेप्ट, देखो वैसे अच्छा सारे हैं, हम 45 क्वेश्चन लेके ये प्रयास करना चाहते हैं कि पूरा टॉपिक हम लोग NEET लेवल पे लपेट दें, हमारा प्रयास ये है। ये बाई चांस नहीं है, ये क्वेश्चन कहीं गाइड उठाए हुए क्वेश्चन नहीं है, बाकायदा होमवर्क हुआ इन क्वेश्चन पे तैयार किए गए, दो तीन लोगों ने डिस्कस किए, फिर फिल्टर हो क्या है। आज वो क्या कहता है अगला, कहता है एक ओम के पांच प्रतिरोध है, दस वोल्ट की बैटरी जो, देखो सुनो भाई एक बार इसको भूल जाओ, आप भूल जाओ, ये एक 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 एक, तो एक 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 कितना हो गया, कौन से क्रम में भैया, पैरेलल क्रम में। प्रतिरोध एक ओम के पांच, तो एक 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 की बात करेंगे तो कितना आ गया एक बटा पांच। ओके दोस्तों, V इक्वल टू क्या हो गया रे आई आर, तो I इक्वल टू क्या हो गया V अपॉन आर. V कितना है दस, आर कितना है, ध्यान दे, आर कितना है एक बटा पांच, तो ये पांच ऊपर चला गया, तो दोस्तों I इक्वल टू कितना आ गया फिफ्टी एम्पियर। अब फिफ्टी एम्पियर, एम्पियर के सामने पांच रास्ते हैं, तो दस से दस से दस, ये दस भी इधर से, ये दस भी इधर से, ये दस भी इधर से, कितना आ गया तीस। सिंपल, थैंक यू। हाँ दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन, ये सिंपल क्वेश्चन है बट ठीक कर, इसको कर लेते हैं लोग। आ जाओ डियर, अपन जानते हैं आई इक्वल टू क्या होता है D Q by D T, but Q हमेशा क्या होता है एन मल्टीप्लाई भी, क्यू कुछ भी हो ई का मल्टीप्लाई होगा, बस हो गया, हो गया मेरा काम यार। तो ये तरह क्या हो गया एन ई बाई टी। अब तो खुद कह रहा भैया एन ई बाई टी का मान दिया हुआ है, एन ई बाई टी कितना है रे टेन टू पावर सिक्स, ई कितना होता है एक पॉइंट छह दस की पावर माइनस नाइनटीन, तो तेरे सामने सामने आंसर क्या आ गया सेकेंड। ये इजी क्वेश्चन है, एग्जाम में तो नहीं आ सकता, आएगा तो फिर कट ऑफ हो ही जाएगी फिर छह सौ दस नंबर। ओके थैंक यू। देखो डियर, ये सेल वाला जो मामला है ना, खाली करिए पेज एक बार, मैं एक चीज बताता हूं आपको, मेरा एक मास्टर कॉन्सेप्ट है दोस्तों, थोड़ा सा इसको मैं ट्रिकी कर देता हूं आपके लिए।
E E R R E E ऐसे। दोस्तों माना कि एक रो में एन सेल है और ऐसी एम रो है, तो सीरीज कॉम्बिनेशन भी है और इसको बोलते हैं संयुक्त कॉम्बिनेशन। दोस्तों इसमें मैक्सिमम करंट का तरीका होता है, बता दो आपको मैं, बताओ, ये छोटा ये बड़ा, तो एन छोटा होता है एम बड़ा होता है, मेरा मास्टर फंडा है N R equal to M R. N cell की संख्या है, एम रो की संख्या है। बस आजा, मैं एक बार ले लूं पेपर हाथ में, तेरे लिए कर लूं। 2.4 2.5 ओम प्रतिरोध, यानी आर का मान क्या है 2.5 ओम। एन कतारें हैं, प्रत्येक सेल का आंतरिक प्रतिरोध 0.5 ओम है, तो ये दोस्तों एन का मान क्या है 0.5 ओम है। इसको इससे काट दे भाई, ये 5 है, तो N upon M equal to five upon M है। तो तेरे सामने सामने पता लग गया एन बट्टे एम का मान पांच अनुपात एक कर दे, तो एन बट्टे एम का मान पांच अनुपात एक, भाई साहब कौन से में है, एम बट्टे एन का मान एक बट्टा पांच है। आंसर अपना फर्स्ट हो गया आपका भैया, कहीं कोई दिक्कत ही नहीं। उल्टा कर क्या फर्क पड़ता है उस चीज से यार, भाई मैंने एन अपॉन एम निकाल दिया, इसने एम अपॉन एन पूछ लिया, आंसर क्या आ गया आपका फर्स्ट। ओके thank you. दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12, इस क्वेश्चन को पढ़ने से पहले एक बात सुन लो। 5 सेल एक साथ लगे हुए हैं और माना प्रत्येक 2-2 वोल्ट के हैं, तो कितना हुआ 10 वोल्ट। बट एक सेल को उल्टा करते ही रिजल्ट क्या होगा, 8 नहीं 6 हो जाएगा। नहीं समझे, मेरे पास 20 रुपए, आपके पास 20 रुपए, मैंने आपको 2 रुपए दिए, तो आप और मेरा डिफरेंस 2 रुपए हुआ 4 रुपए हुआ, आपके 22 हो गए, मेरे पास 18 हो गए, डिफरेंस किसका हो गया डबल का। तो ऐसे सेल को उल्टा करते हैं तो वो खुद उल्टा हो गया और एक को खत्म और करता है। तो इसमें दोस्तों फिर एक्चुअल में ये एन सेल के बजाय ये एन माइनस टू सेल काम आएंगे। बस आप सुनो, ये कोई सीरीज में ऐसे आपके सेल लगे हुए हैं और एक को ऐसे उल्टा करके इसको आपने बंद कर दिया और इसके सिरों पे आपको अगला वी पूछता है, जो अपन जानते हैं ई माइनस क्या होगा I R. बस सीधी सी बात है। हमें सबसे पहले यहां दोस्तों आई निकालना है। ओके, तो ई डैश कितना है N E, okay sorry E dash कितना हो गया एन माइनस टू ई। बस काम की बात है इसमें। ई डैश क्या होगा एन, लड़का क्या करता है, कहता एक, एक सेल पलटा तो एन माइनस वन कर, अरे भाई एक नहीं एक को खत्म करेगा। ओके डियर, और आर डैश का मान क्या है एन आर। बस तो आपकी करंट कितनी हो गई V equal to I R, I equal to V upon R. यह है N minus two multiply E upon N R.
बोला है ना, बस। अब उसके बाद क्या कहता है वो, वो कहता है किसी एक सेल पे पोटेंशियल डिफरेंस है। अब दोस्तों सेल आपके करंट दे रहे हैं तो करंट दे रहे हैं, इसका मतलब सेल डिस्चार्ज होता है। सेल याद करो रे, सेल जब चार्ज होता है तो V equal to E plus I R होता है, सेल जब डिस्चार्ज होता है तो V equal to E minus I R होता है। तो दोस्तों V equal to E minus I R, I कितना है N minus two multiply E upon N R multiply R, इस आर को आर से कैंसिल आउट कर दे, ये ले ई को बाहर निकाल, तो ये one minus N by two upon N, ध्यान दे क्लास, ई बाहर निकाला N minus two upon N. चलो तेरे को इसके आगे भी v equal to E, इसको आगे वो सोल्व कर दें तो ये तेरा ई आगे ले ले भैया, ये तेरा एन ले ले, तो यहां पर क्या आएगा N minus N plus two, N N cancel out, two E by N, ये ले बच्चे टू ई बाई एन। इस प्रश्न में एक ही बात है, यदि एन सेल सीरीज में जुड़े हुए हैं तो रिजल्ट होता है एन ई, बट एक को उल्टा कर दोगे तो N minus two multiply E. Okay, बस एक ही बात काम की थी। Thank you दोस्तों। इस प्रश्न में जिसको थ्योरी पढ़नी आती है ना, मैं इस प्रश्न की बात नहीं कर रहा हूं भाई, जिसमें स्टूडेंट को लैंग्वेज, आपकी जो भी हिंदी जो लैंग्वेज है, आपको लैंग्वेज पढ़नी आती हो, फॉर्मूला याद हो और फिर प्रैक्टिस हो, तो फिजिक्स 160 नंबर आराम से दिलाती है बच्चे को। पढ़ लो क्या कहता है, two cells with the same EMF E and different internal resistance R1, R2 are connected in series to an external R shown this this. The value of R such that the potential difference at the first cell should be zero. दोस्तों यहाँ V equal to E minus I R1 है, I sorry I R1 equal to क्या करना है जीरो। देखो दोनों सेल सीरीज में है, दोनों सेल करंट देंगे, दोनों सेल करंट दे रहे हैं, इसका मतलब दोनों सेल डिस्चार्ज हो रहे हैं, और किसका इक्वेशन होता है डिस्चार्जिंग का। तो डियर अच्छा ई के पीछे वन टू क्या हो सकता है, ई एक ही है, तो V equal to E minus I R one equal to zero और E equal to I R one, तो आई का फॉर्मूला है E अपॉन आर वन। एक तो फॉर्मूला आई का ये है, दूसरा कॉमन फॉर्मूला है, दो सेल लगे हुए हैं, तो हम क्या कहेंगे I equal to two E R plus R one plus R two. ये फॉर्मूले से आया और ये कंडीशन से आया। हेलो, ये किससे आया? फॉर्मूले से। ये किससे आया? कंडीशन से, जो क्वेश्चन की कंडीशन है। एक काम करना, पेज खाली कर ले भैया एक बार। ओके डियर, दोनों आई सेम कर दो, तो पुत्रो वो आई क्या है two E R R one plus R two equal to ये क्या है E upon R one, E से कैंसिल आउट कर दे, सॉरी ई से, तो ये क्या आ गया two R one equal to R R one plus R two. तुझे किसके लिए चाहिए? आर की, इधर लिया इसको, तो ये ले भैया आर की वैल्यू आ गई R one minus R two. और शायद आपको हंसी आ रही होगी सबको, बहुत बहुत ईजी क्वेश्चन है, क्योंकि ये क्वेश्चन अक्सर बच्चों को याद होता है, ये स्टैंडर्ड क्वेश्चन अपने आप में एक। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टीन को पढ़ने से पहले सुन लो भाई। एक तो होता है जी टू ए, एक होता है जी टू वी। पहले दो लाइन सुन लो रहे। गैल्वेनोमीटर को एमीटर बनाना हो तो इसके पैरेलल एक शंट जोड़ेंगे। यदि गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर बनाना है तो उसके सीरीज में एक हाई वोल्टेज जोड़ेंगे। कारण, एमीटर का मतलब रेजिस्टेंस कम से कम करना, और रेजिस्टेंस कम से कम कब होता है? जब हम जोड़ते हैं पैरेलल में। याद करो रे, दो रेजिस्टेंस जुड़े हैं पैरेलल में तो रिजल्टेंट की वैल्यू मिनिमम से भी मिनिमम हो जाती है। इसलिए मिनिमम शंट जोड़ोगे तो उस रिजल्टेंट का आर और कम हो जाएगा, वो उतना अच्छा एमीटर हो जाएगा। याद है क्या, जब उसका आर जीरो हो जाता है तब उसे बोलते हैं आइडियल एमीटर, आदर्श एमीटर। वोल्टमीटर में जिसका रेजिस्टेंस ज्यादा होता है, ज्यादा कब होता है? सीरीज में ज्यादा जोड़ें। इसलिए याद है ना, आइडियल वोल्टमीटर कौन होता है? जब उसका रेजिस्टेंस अनंत हो जाता है, इन्फिनिटी हो जाता है। याद करो, इसीलिए पोटेंशियोमीटर को आइडियल वोल्टमीटर कहते हैं, क्योंकि पोटेंशियोमीटर का जो वर्किंग प्रिंसिपल है नल पॉइंट डिफ्लेक्शन, उस समय दोस्तों करंट फ्लो नहीं होती है, करंट फ्लो नहीं होती है, इसका मतलब आर की वैल्यू इन्फिनिटी है, इसलिए पोटेंशियोमीटर को आइडियल वोल्टमीटर भी कहते हैं। Got it, thank you. ठीक है डियर, ये थ्योरी पल्ले पड़ी। ये बातें, ये बातें करने के लिए सॉल्यूशन करवा रहे हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। 45 क्वेश्चन तो आपको किसी गाइड में मिल जाएंगे भाई, जरूरत क्या है। अब आ जाए, क्या कहता है, वो कहता है गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध आर है। ए भाई इसको देखो, इस तरीका ये होता है, ये गैल्वेनोमीटर है और इसके ऐसे दोस्तों पैरेलल में शंट जोड़ते हैं। ध्यान सुनो, फिर सुन लो, ये एक करंट आई जाती है, एक करंट इधर जाएगी, एक करंट इधर जाएगी, इधर जाती है उसको आई जी कह देते हैं। इधर क्या बच गई अपने आप, आई माइनस आई जी बच गई। इसका एस है, इसका जी है, पल्ले पड़ रहा है क्या? ये जी रेजिस्टेंस है, ये एस रेजिस्टेंस है, दोनों पैरेलल हैं। I current चली, उधर आई जी गई तो आई माइनस आई जी गई। तेरी बात को मैं थोड़ा सा ऐसे मॉडिफाई कर दूं, यूं कह दूं तेरे लिए मैं यार कि इसका रेजिस्टेंस क्या है जी, इसका क्या है एस, यहां करंट क्या है आई जी, और यहां करंट क्या है रे I minus I G. But G और एस बोथ आर पैरेलल, और पैरेलल में दोस्तों दोनों का वोल्टेज डिफरेंस क्या होगा, इक्वल। बस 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 कलर चेंज कर ले ले तो इसका मतलब है I G multiply G equal to I minus I G multiply S, ये इसका मास्टर फॉर्मूला हो जाता है। अब आता हूं क्वेश्चन में, मैं अभी क्वेश्चन नहीं पढ़ा मैंने, मैंने तो मूल बात कर ली। अब अगला साहब कहता है गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध जी है, परास आई एम्पियर है, इसे एन आई परास के एमीटर में परिवर्तित करने के लिए इसके दोस्तों इसका मतलब क्या है, आई का मान, आई जी का मान तो आई है, और दोस्तों आई का मान क्या है, एन आई है। बस सीधी सी बात है। इसका मान तो क्या है, I multiply G, this is N I minus I multiply S. थोड़ा सा सीधा कर दूं आपको तो मैं लो जी आई आई कैंसिल आउट कर देता हूं, ले तेरे लिए सही बात कर लूं तो आई जी आई को बाहर निकाल तो N minus one equal to S, I I cancel out कर दे। किसकी वैल्यू चाहिए? आ, एस की चाहिए, तो एस क्या हो गया? G upon N minus one, G upon N minus one. काम कौन आया? बेसिक कॉन्सेप्ट काम आया, रट्टा नहीं मार सकते। ओके, थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 15, जैसा मैंने बताया 14 में, वही कॉन्सेप्ट 15 में है। यहां कौन है? जी टू वी है। आजा ए सुन, ये तेरा जी, इसके पैरेलल जोड़ दे कोई आर, ये ले भैया, ये तेरा क्या बन गया? वोल्टमीटर बन गया। अब यहां एक बात है, टोटल माना कि ये वी है, तो इस वी का करंट क्या है? आई, तो एक हिस्सा कहां खर्च होगा? आई जी में, इसको आई जी बोलेंगे, और एक हिस्सा कहां खर्च होगा? आई जी आर में। तो ये लड़कों V equal to क्या है? I G multiply G plus I G multiply R. क्यों क्या कहता है series? V equal to V one plus V two plus V three. बस ये तो मेरा क्वेश्चन हो गया। यदि मैं इसको ढंग से करूं, आर इक्वल टू निकालना चाहूं तो V upon I G minus G, एक फॉर्मूला बन जाता, करके देख ले भैया। इसको इधर लिया तो V upon I G minus G. अब अगला क्या कहता सुन ले, चल कुंडली के प्रतिरोध का मान 10 है, जी का मान क्या है? कलर चेंज कर ले भैया, ले जी की वैल्यू क्या है दोस्त? 10 है। फुल स्केल डिफ्लेक्शन, गांठ मान ले भाई, पूर्ण स्केल विक्षेप का मतलब आईजी होता है। कंप्लीट फुल स्केल डिफ्लेक्शन क्या है? 0.01। बस 10 वोल्ट के वोल्टमीटर में इसको चेंज करना है, ठीक है डियर। तो V की वैल्यू भी क्या होगी भाई? 10 वोल्ट। इसकी रेंज क्या है? 10 वोल्ट। हमें क्या निकालना है? R निकालना है। या बता क्या दिक्कत है, बता। V की वैल्यू कितनी है? 10। IG कितना है? 0.01, माइनस G कितना है? 10। अब इसको ऊपर ले जा तो ये तेरा हजार माइनस दस, नौ हजार नौ सौ नब्बे आंसर हो गया भाई। हजार में से 10 माइनस कर दे, 990। लेकिन देख ध्यान दे चीजों पे, आई जी करंट चली तो यहाँ आई जी गुणा जी, यहाँ आई जी गुणा आर, दोनों का सम क्या होगा? V के equal to V, R equal to V. एक बात सब ये प्लीज गांठ मान ले, फुल स्केल डिफ्लेक्शन का मतलब आई जी या वीजीए की बात है। करंट है तो आई जी हो जाएगा, वोल्टेज है तो वीजी, ये मूल बात है। फुल स्केल डिफ्लेक्शन बोले तो आईजी या VG. Okay thank you. Question number 16, potentiometer का सबसे बेसिक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन। पेज खाली कर भाई। तो दोस्तों क्या होता है पोटेंशियोमीटर, सुनो, ये ऐसे होता है। देखो एक सेल है, ये इसका आर है, ये कोई रियोस्टेट है जिसके साथ जुड़ा हुआ है, और ये कोई वायर है ए से बी जिसका रेजिस्टेंस आर है, इसमें से करंट फ्लो होती है। तो इसको दोस्तों अगला आर डैश कह देता है, इसको आर कहता है, इसको ई कहता है। यहाँ एक्चुअल में आई की वैल्यू होती है E upon R plus R dash plus R. तरीका है, आर वायर के रेजिस्टेंस है, आर डैश ये वेरिएबल है, ये जीरो भी हो सकता है, कुछ भी, ये अपना होता है रियोस्टेट होता है लगा हुआ, देखा जाए आर जीरो भी हो सकता है, ई ईएमएफ है। तो I equal to E upon R plus R dash plus R. और एक शब्द आता है विभव प्रवणता, वोल्टेज ग्रेडियंट। प्रवणता का मतलब होता है, मतलब क्या होता है सुनो, कहीं वोल्टेज ग्रेडियंट मान लो 2 वोल्ट पर मीटर है, सपोज करो मैं यहां खड़ा हूं, यहां 10 वोल्ट है और 1 मीटर चलने के बाद फिर ये कितना होगा 8 वोल्ट, फिर 1 मीटर चलने के बाद क्या होगा 6 वोल्ट। इसका मतलब है हर 1 मीटर के बाद 2 वोल्ट का डीके हो गया, 2 वोल्ट का पतन हो गया। इसका अर्थ ये होता है विभव प्रवणता, वोल्टेज डीके, पोटेंशियल ग्रेडियंट। ध्यान सुन, तो 2 वोल्ट पर मीटर में यहां खड़ा हूं 10, एक के बाद 8, 6, ओके। और इसको दोस्तों रिप्रेजेंट करते हैं एक्स से, तो x इक्वल टू रियल में होता है ई अपॉन एल, यानी यूनिट लेंथ पे वोल्टेज क्या हो गया, बात एक ही है। एक फॉर्मूला इसका होता है x equal to I rho. Rho दोस्तों एक्चुअल में क्या होता है आर अपॉन एल, याद आ रहा ना भाई। एक्स का मूल फॉर्मूला होता है E upon L, X equal to क्या होता है आई रो। रो क्या होता है, यार रो वो नहीं है रेजिस्टिविटी, यहाँ रो है यूनिट लेंथ का रेजिस्टेंस, ये फिक्स है इसमें। तो x equal to E upon L या x equal to I rho, rho equal to दोस्तों होता है एक्चुअल में आर अपॉन एल, किसका, इस वायर का। ये पोटेंशियोमीटर का बेसिक कॉन्सेप्ट है। ओके, thank you. Okay, शुरू करें क्वेश्चन। आज क्या कहता है, 10 metre long wire of resistance 20 ohm is connected in series with a battery of EMF 6 R 10, potential gradient along the wire in volt per metre. दोस्तों आ जाओ आ जाओ आ जाओ, लो जी पूरा बनाओ जो अभी बनाया अपन ने, ये, ये ले बना दिया, आर डैश जीरो यहां पर। ओके दोस्तों आपकी बैटरी साहब, ये 10 मीटर लॉन्ग वायर, इसकी लंबाई कितनी है 10 मीटर। ओके डियर, इसका आर कितना है 20, तो दोस्तों रो कितना हो गया अभी जो बताया मैंने आपको 2 ओम पर मीटर। ओके, फिर अगला साहब कहता है ये बैटरी कितने वोल्ट की है भैया, 6 वोल्ट की, 10 मीटर लंबा वायर है, 20 ओम के साथ जोड़ दिया, 6 वोल्ट की बैटरी है, रेजिस्टेंस कितना है इसका 10 ओम। ओके बस बस आजा, सबसे पहले आई निकाल ले, तो जानता I इक्वल टू क्या होगा ई अपॉन आर. ई कितना है भैया 6, आर कितना है 20, तो ये है 10 वो है आपका 30, तो कितना आ गया one point one, one upon five, तो कितना आ गया point two. Okay, X equal to क्या होता है आई रो, भूल गया कह रहा है आई कितना है 2, रो कितना है पॉइंट टू, ये ले आंसर क्या आ गया point four. Okay thank you. दोस्तों क्वेश्चन नंबर 17 जो है, जो अभी मैंने थ्योरी समझाई उसका थ्योरिकल क्वेश्चन है। क्या कहता है, in a potentiometer experiment for measuring the EMF of cell the null point is at 480 centimetre when we have 4 resistance in series with the cell and galvanometer. If the series resistance is reduced to half, दोस्तों नल पॉइंट डिफ्लेक्शन में करंट जीरो होती है, इसलिए यहाँ कितना आर जोड़ते उसका कोई मीनिंग है नहीं है। याद करो पोटेंशियोमीटर का तो वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, Null point deflection. Null point deflection मतलब कोई करंट नहीं बहती है, तो जब करंट बह ही नहीं रही है तो भैया आर ज्यादा हो चाहे आर कम हो, ऑलरेडी शर्त उसकी ये है नल पॉइंट डिफ्लेक्शन, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बेटा जी जो लेंथ पहले थी वो लेंथ अब रहेगी। ओके, थैंक यू। देखो दोस्तों अगला साहब कहता है एक वोल्ट मीटर है जिसका रेजिस्टेंस 998 ओम है, वो 2 एम एफ की बैटरी से जिसका इंटरनल 2 ओम है जोड़ दिया। तो इसमें देखो कॉमन सेंस की बात है, यदि वोल्ट मीटर आइडियल नहीं है तो रीडिंग में एरर आएगी। ओके, और आइडियल कौन होता है? जब उसका रेजिस्टेंस अनंत होता है, अनंत है नहीं। आ जाओ थोड़ा ध्यान से देखो इस क्लास को, ये लो, ये कितना है भैया 2 ओम, ये कितना है 9। एक बात, एक बात इस वोल्ट मीटर बोल दो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। और ये, ये कितना है रे 2 वोल्ट। चलो करंट चला यहां से, तो तेरे सामने करंट क्या आएगी, V equal to I R, I equal to V upon R, V बोले तो 2, ये कितना हो गया 1000। देख रहे एग्जाम बहुत फिक्स होती है, 998 ही लिया इसको, 998 2 जोड़ दिया तो कितना बच गया 2। दोस्तों ये आ गई 2 मल्टीप्लाई टेन टू पावर माइनस थ्री, ये यूं कहे 2 मिली एम्पियर। अब ये करंट चली यहां से, तो ये करंट जो चली यहां से, तो यहां और यहां, अब यहां कितना ड्रॉप हुआ, यहां कितना ड्रॉप हुआ, ठीक है डियर। तो आप देखो V equal to I R, I कितना भैया 2 मल्टीप्लाई टेन टू पावर माइनस थ्री, ये कितना है 998, देख आठ दूनी सोलह, हाथ की एक, अठारह एक उन्नीस, अठारह एक उन्नीस, इसमें तो ये लगा दे तो इसकी वैल्यू आ गई 1.996 से। तेरी रीडिंग क्या थी 2 वोल्ट, कितनी आ गई रे 1.996 से, तो तेरे सामने सामने आंसर आ गया 4 मल्टीप्लाई टेन टू पावर माइनस थ्री। अच्छा क्वेश्चन अपने आप में, जानते क्लास, सिंपल सी प्रॉब्लम है, रियल 2 आना चाहिए था, लेकिन पोटेंशियोमीटर लगाते दोस्तों कहीं ना कहीं लॉस होगा उस पर, ठीक है ना डियर, तो वो आपका कम हो जाएगा। थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 20 बहुत लंबा है, इसकी कैलकुलेशन मैं किसी काम की नहीं मानता। एक बात ध्यान सुनो, हमारे घर की फिटिंग कौन से क्रम में होती है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में होती है, ठीक है ना। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में अपन जानते हैं कि अधिक वाट का बल्ब अधिक चमकता है, जबकि सीरीज में उल्टा होता है, कम वाट का बल्ब अधिक चमकता है। एक तो कॉन्सेप्ट ये याद रखो। दूसरा याद रखो, सीरीज में ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो कम वाट के बल्ब के फ्यूज होने के चांस ज्यादा होते हैं, और जबकि पैरेलल कॉम्बिनेशन में अधिक वाट के बल्ब के फ्यूज होने के चांस ज्यादा होते हैं। तो ये कौन से क्रम में है, सीरीज में है। तो दोस्तों यहां पर 25 वाट के बल्ब के फ्यूज होने के चांस ज्यादा है। इसका कैलकुलेशन बहुत लंबा चौड़ा है, आई थिंक इतनी थोड़ी पर्याप्त है। ओके, थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन 21, ये देखो अच्छा क्वेश्चन अपने आप में। वो कहता है उसमें कुंडली को दो बराबर भागों में काट के समांतर क्रम में जोड़ दे। देखो ध्यान सुनो, ऐसा नहीं, ये मान लो मेरे घर का हीटर है, ये मान लो आप, ये लो जी, ये घर के हीटर में कुंडली लगी हुई है, यहां से बात स्टार्ट करते हैं, जिसका रेजिस्टेंस क्या है, आर है। घर की सप्लाई फिक्स है ना भाई, ओ लड़के, घर की सप्लाई चेंज नहीं होती है, घर की सप्लाई चेंज नहीं होती है, तो H equal to V square by R T.
एक होता है आई स्क्वायर आर टी, एक होता है वी आई टी, एक होता है वी स्क्वायर। मैं यहाँ वी क्यों काम ले रहा हूं, क्योंकि मेरे घर में तो गीजर छोटा लगा या बड़ा लगा, घर की सप्लाई तो बिजली बोर्ड भेज रहा है, क्लियर होगी। अब दोस्तों कहता है, पहले ऐसा सीन था, ये एच उसमें पैदा होगी, तो आप साफ साफ देख रहे हो कि एच इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या है, आर है। अब लड़का क्या कहता है, साहब ऐसे कैसे कह दोगे एच इक्वल टू तो आई स्क्वायर आर टी भी होता है, तो एच तो आर के भी समान। अरे भाई पागल है क्या, हमें क्या पता आई कितनी है। दोस्तों आई हमारे घर के हर इंस्ट्रूमेंट में अलग अलग होती है, जबकि घर की सप्लाई 220 वोल्ट है, तो चाहे एसी लगा चाहे जीरो वाट का बल्ब लगा, उसके टर्मिनल्स पे सप्लाई तो 220 वोल्ट। क्यों? घर की फिटिंग कौन से क्रम में है, पैरेलल क्रम में है। पैरेलल कॉम्बिनेशन में करंट सब डिफरेंस पोटेंशियल समान होता है, इसलिए एच आर के इनवर्स है। अब तू कहता है इसके दो टुकड़े किए, अब हम जानते हैं, अब, अब, अब अगली बात शुरू होती है, R equal to rho L upon A. किसी भी तार के दो टुकड़े, लंबाई आधी, तो लंबाई आधी होते आर डैश का मान क्या आ गया, आर बाई टू। अब R by two, R by two कहां लगाया, पैरेलल, तो क्या हो गया आर बाई फोर। तो कहने का मतलब यह कि रेजिस्टेंस पहले का चार गुना कम हो गया, तो हीट दोस्तों पहले की चार गुना ज्यादा होगी। सिंपल सी बात, बोला है ना, बात सुनो ना। अब यही कोई लड़का लगा दे H equal to I square R T, बार बार कह रहा हूं बहुत ततिया क्वेश्चन है, H equal to V square by R T, समय निश्चित है, वी कांस्टेंट है, एच आर के इनवर्स है, टुकड़े किए आर बाई टू। अब R by two, R by two parallel, R by four, hello R by four, R dash one four हो गया, हीट फोर टाइम हो गया। Thank you. देखो डियर एक अच्छा क्वेश्चन है, इसको अपन आंसर जीरो है, सब पता है कि जब सब दो दो वोल्ट की बैटरियां दिख रही जीरो, लेकिन इसको निकालते हैं। देखो अगला कहता है E one E two E three value क्या है, two volt, R one R two क्या है, फोर ओम। तो कहता है बिंदु ए और बी के मध्य जो बैटरी है ई टू, इससे करंट कितनी फ्लो होगी। तो सुन एक मिनट, मैं थोड़ा सा तेरे लिए इसका रेड कलर करके इसको ऐसे कर लूं। देख लड़के, ये तेरा ऐसे ले ले, ये तेरा ए पॉइंट, ये तेरा बी पॉइंट, ये तेरा दो वोल्ट, ये तेरा दो वोल्ट, ये तेरा चार ओम, ये तेरा दो वोल्ट, ये तेरा चार ओम। अब ध्यान दे क्लास, इसको दोस्तों अपन बैटरी से रिप्लेस करते हैं, इस फॉर्मूला होता है एक, इसको रिप्लेस करते हैं बैटरी से, तो याद करो परिणामी क्या आता है, E one R one plus E two R two बटे R one plus R two. Oh sorry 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 sorry, गलत हो गलत हो गलत हो गया। E equal to E one R two plus E two R one upon R one plus R two. ठीक है डियर, अब आप इसका ई निकालो, तो देखो दो को मल्टीप्लाई चार से आठ, आठ अपॉन आठ है ना, चार चार, तो कितना आ गया दो। तो कहने का मतलब ये है डियर, ये ऐसे बैटरी बन गई एक, ये भी कितने वोल्ट की बन गई रे, ये भी 2 वोल्ट की और ये भी 2 वोल्ट की, और ये आर आर कितना आपका आ गया 2। दोस्तों ये दो दो वोल्ट की बैटरी हो गई, तो दोनों यार इसका प्लस के प्लस जुड़ा हुआ है ना, खत्म हो गया। अब इंपैक्ट पल्ले पड़ रही है क्या, जीरो हो गया करंट, सीधी सी बात हो गया, करंट जीरो हो गया। सुन सुन, ये मुद्दा का प्रश्न है, E one R two plus E two R one, याद है ना, इस प्रकार का सर्किट है। मैंने केवल इस सर्किट को रिप्लेस करने के लिए फॉर्मूला दिया तेरे को, E one R two plus E two R one R one plus R two. Okay thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 23 जो है वो पोटेंशियोमीटर का एक पूरा पूरी कुंडली इसकी जो मैंने आपको शुरू पढ़ाई। देखो इसका मतलब क्या है, एक 10 वोल्ट की बैटरी जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस 1 ओम है, इसके साथ कोई आर, इसको आर डैश बोलता हूं मैं, आर डैश कितना जुड़ा हुआ है 4 एम, और एक वायर जुड़ा हुआ है जिसका 5 ओम रेजिस्टेंस है, 5 मीटर लेंथ है, जिसका रो क्या हो जाता है 1। जानो रो क्या होता है, R upon L equal to 1, 5 upon 5। बस अब सबसे पहले बाकी सब बात भूलो, आप ये पता करो करंट कितने फ्लो होगी। दोस्तों यार करंट जो फ्लो होगी I equal to E R plus R plus R dash. ध्यान दें मेरी क्लास, ई इक्वल टू क्या है 10, आर कितना है, आर डैश कितना है, ये आर तो 5 होगा ना अपना, आर 5 है, ये 1 है और ये तेरा 4 है, कहने का मतलब करंट होगी 1 एम्पियर। यानी दोस्तों यहां एक 1 एम्पियर करंट बह रही है। अब ये ई ई क्या है, ई कहने का मतलब नहीं है, ये किस पे बैलेंस है, 3 मीटर पे, तो तू जानता V equal to क्या होता है, एक्स मल्टीप्लाई एल, और एक्स क्या होता है, एक्स होता है आई रो, आई भी 1 है, रो भी 1 है, तो एक्स भी 1। तो दोस्तों एक्स का मान 1 है, एल का मान 3, तो वी का मान क्या आ गया 3 वोल्ट। जिसको पोटेंशियोमीटर की पूरी कहानी आती है उसको कहीं कोई दिक्कत नहीं। ओके thank you dear. अब Topic चेंज हो रहा है, अब तक सर्किट था, अब एक Topic जा रहा है कैपेसिटर की ओर। ओके डियर आ जाओ। अगला कहता है two metallic sphere of radius 1 centimetre 2 centimetre charge ये। देखो लो मैं आपकी बात करता हूं, एक गोला ये है, एक गोला ये है, इसका charge ten to power minus two coulomb है, इसका charge five ten to power minus two coulomb है, इसकी रेडियस आपकी कितनी है 1 सेंटीमीटर है, इसकी 2 सेंटीमीटर है। अब वो दोस्तों कहता है यदि इनको एक वायर से जोड़ दें तो अब क्या होगा, फाइनली स्मॉलर स्फीयर पे, छोटे गोले पे चार्ज कितना हो जाएगा। चलो बात की बात है, पर प्रश्न लो दोस्तों, इस पे इतना आवेश, इस पे इतना आवेश, तो घटना से पहले आवेश कितना हुआ 6 मल्टीप्लाई ten to power minus two coulomb. एक बात गांठ बांध ले, घटना से पहले का चार्ज और घटना के बाद का चार्ज कोई चेंज नहीं होना, क्योंकि चार्ज चेंज नहीं होता है। जैसे ही अपन एक वायर से जोड़ेंगे चार्ज फ्लो होता है, कहां से कहां, हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज। कब तक बहेगा, जब तक दोनों के पोटेंशियल बराबर है नहीं हो जाते। बस ध्यान दे क्लास, जब तक इन दोनों के पोटेंशियल बराबर नहीं हो जाते, जब तक विभव समान नहीं हो जाता, तब तक दोस्तों चार्ज एक गोले से दूसरे गोले में बहता रहेगा। अब भाई तू साफ कहता है Q बराबर क्या होता है CV, तो Q1 CV1 और Q two C two V. Okay dear, आप इसको अपने वो गोली से दर्द मान लें, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब तेरे सामने है Q1 बट्टे Q2 बराबर क्या है, C1 बट्टे C2। अब याद करें गोलीय संधारित्र की कैपेसिटी क्या होती है, four pi epsilon zero R, उसकी रेडियस, तो मैं सीधा कह दूं R one by R two. अब दोस्तों घर की बात यह है कि यहां एक स्टेटमेंट याद करो कि जब दो इस प्रकार के गोलों को किसी वायर से जोड़ते हैं तो चार्ज उनके रेडियस के रेशियो में डिवाइड होता है। बस अब तू खुद सुन, तेरा चार्ज कितना है 6, उसको डिवाइड करता है एक अनुपात दो में, तो 6 को एक अनुपात दो में डिवाइड करना है तो वो हो जाएगा, एक तरफ 2 हो जाएगा एक तरफ 4 हो जाएगा, एक अनुपात दो, छोटे वाले पे कम होगा बड़े पे ज्यादा होगा, तो आंसर आ गया दोस्तों तेरा दो गुणा दस की घात है माइनस दो। बेसिक क्वेश्चन है, एक बार फिर थोड़ी सुन ले। दो गोले हैं, अलग अलग चार्ज है, टोटल चार्ज जोड़ दे, फिर वायर से जोड़ा, चार्ज यहां से वहां गया, लेकिन चार्ज ना नष्ट होता ना पैदा वाली बात होती है, क्योंकि स्पार्किंग टाइप नहीं, कुछ नहीं हो रहा है इसमें, लॉसेस नहीं हो रहे हैं, ठीक है। तो चार्ज 6 रहेगा, डिवाइड होगा किस रेशियो में, इस रेशियो में। क्यों, Q1 बराबर सी वन we, we के पीछे वन टू क्यों नहीं लगाया, तो जानता चार्ज कब तक चलेगा, जब तक दोनों के पोटेंशियल समान, विभव समान नहीं हो जाते। तो Q1 by सी क्या होता है ना, four pi epsilon zero R one, तो वो कट जाएंगे आपस में, तो Q1 बट्टे Q two upon R one by R two, यानी टोटल चार्ज को एक अनुपात दो में क्यों हो रहा, एक अनुपात दो में डिवाइड कर दे, तो 6 को एक अनुपात दो डिवाइड कर यार 2 और 4, तो छोटे पे 2 आएगा, बड़े पे 4 आएगा, आंसर आ गया। ओके thank you बच्चों। ये देख लो, ये कैपेसिटर का सबसे अच्छा, सबसे ज्यादा एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ये बेसिक क्वेश्चन है। देखो तरीका क्या होता है इस क्वेश्चन का, मैं यही कर दूं आपके लिए। ये आपकी पी प्लेट है, इसको आप जोड़ दो किसी प्लस से और इसको जोड़ दो दोस्तों माइनस से, ऐसे मान लो ये प्लस ये माइनस, तो आप नंबरिंग कर लो आप, ये प्लेट नंबर मान लो 1, ये 2, इधर 3, इधर 4, इधर 5 और इधर 6। तो आप देखो 2 भी किस पे है, प्लस पे है, 3 भी किस पे है, प्लस पे है, 4 किस पे है, माइनस पे है, 5 भी किस पे है, माइनस पे, माइनस में क्या होगा, प्लस, प्लस पे क्या होगा, माइनस। बोलो हाँ या ना, क्लियर? देखो क्लास ध्यान दे, रटा नहीं मारना। पी को जोड़ दिया प्लस से, आपकी इच्छा है पी जोड़ दो माइनस से, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला इससे। क्यू जोड़ दो माइनस से, तो पी कहां जुड़ा हुआ है, एक नंबर प्लेट, फिर 2 नंबर, इधर 3 नंबर, ये 4 नंबर, ये 5 नंबर, ये 6 नंबर। जो प्लेट जुड़ी हुई इसको दोनों बार नंबर, तो ये प्लस तो ये प्लस, ये माइनस तो ये माइनस। अब देख डियर, पी पॉइंट बना, ए यहां से पी पॉइंट बना, बना दिया पी पॉइंट। अब पी पॉइंट चल, पी पॉइंट से पी पे कौन जुड़ा हुआ है, 2 नंबर है, और पी पे कौन जुड़ा हुआ है? तीन नंबर। पी पे कौन जुड़ा हुआ है? दो नंबर। और पी पे कौन जुड़ा हुआ है? तीन नंबर। ये भी क्या है? प्लस। ये भी क्या? प्लस। दो के सामने कौन है? एक। देख भाई, दो के सामने कौन है? एक। एक किस पे है? माइनस पे। और एक कहां जुड़ा हुआ है? छह से। ये ले, एक कहां जुड़ा हुआ है? छह से। छह क्या है? प्लस। छह पे कौन जुड़ा हुआ है? पांच। पांच क्या है? माइनस। और पांच कहां जुड़ा हुआ है? क्यू पे। हेलो, बोले पड़ रही है? बस अब आ जा। तीन पे कौन जुड़ा हुआ है? चार। देख तीन पे कौन जुड़ा हुआ है? चार। ये तेरा माइनस चार। और चार दोस्तों कहां जुड़ा हुआ है? क्यू पे। बस यार, दो कैपेसिटर सीरीज में हो गए, एक इसके पैरेलल है। सारे कैपेसिटर एक जैसे हैं, डी डी डी। तो सी और सी क्या हुआ? C by two. Hello, parallel है। सी बाई टू सी क्या हुआ? Three by two C. C क्या है? Epsilon zero A by D. तो आंसर आ गया three by two epsilon zero by D. Simple. सारा खेल जो मैंने जैसे जोड़ के बताया, फिर सुन ले एक बार मेरे से। मतलब एक बार क्वेश्चन मिटा के दोबारा से तेरे लिए कर देता हूं, क्लास चलते कंटिन्यू। आजा फिर देख, इसको जोड़ दूं मैं प्लस से, इसको जोड़ दूं मैं माइनस से। ओके डियर, ये तेरा प्लस, ये तेरा माइनस। ध्यान दे, ये प्लेट जुड़ी पी पर, तो ये प्लस, तो ये प्लस, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस तो ये प्लस, ये प्लस तो ये माइनस। इस प्लेट नंबर एक, ये प्लेट नंबर दो, प्लेट नंबर तीन, प्लेट नंबर चार, प्लेट नंबर पांच, प्लेट नंबर छह। बस फिर जोड़ दे तेरे सामने, तेरे लिए फिर कर दूं प्रैक्टिस के लिए। ये तेरे सामने पी, पी के सामने दोस्तों देखो, पी पे कौन जुड़ा हुआ? तीन नंबर। ए जोड़ दे तीन नंबर। तीन किस पे है? प्लस पे है। तीन के सामने कौन है भाई? तीन के सामने ये दो नंबर मान दे की बात है। पी पे कौन जुड़ा हुआ है? दो नंबर। दो के सामने कौन है? एक नंबर। ये कौन है? माइनस। ए कहां जुड़ा हुआ है? छह नंबर पे। छह किस पे है? प्लस पे। सामने कौन जुड़ा हुआ है? पांच। किस पे है? माइनस पे। पांच कहां जुड़ा हुआ है? क्यू पे। आजा इधर आजा, दूसरे पे आजा। पी कहां जुड़ा हुआ है? फिर देख तीन पे जोड़ इसको। पी कहां जुड़ा हुआ है? तीन पे। तीन क्या है रे? प्लस। और तीन के साथ भाई कौन जुड़ा हुआ है? चार। ये ले, चार किस पे है? माइनस पे। और चार कहां जुड़ा हुआ है? क्यू पे। ये ले, तो सी और C, C by two, C by two C क्या हो गया? थ्री बाई टू सी। तेरा आंसर आ गया। ओके, thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 26, ये आप जानते हो, 20 माइक्रोफेरेड 30 माइक्रोफेरेड के दो कैपेसिटर हैं, जो 30 वोल्ट 20 वोल्ट पे हैं, समान प्रकृति के हैं, परस्पर जोड़ दिया, कॉमन पोटेंशियल, कुछ नहीं करना लड़के, कुछ नहीं करना, simple formula, C one V one C two V two upon C one plus C two, सीधी सी बात, सीधा होता है C one V one plus C two V two बटे C one plus C two. आ जा, सी वन क्या है रे? ट्वेंटी, वी वन क्या है? थर्टी, सी टू क्या है? थर्टी, वी टू क्या है? Twenty, C one C two क्या हो गया भैया? दोनों का फिफ्टी। आ जा, ये तेरा कितना है? छह सौ, ये कितना है? छह सौ, ये कितना हो गया? बारह सौ। किससे डिवाइड कर दे? पचास से। दोस्तों पांच का भाग दे दे, भाग गया दो बार, आपके सामने चौबीस वोल्ट आ गया, सिंपल। अब इसी गुणा भाग कर लोगे यार। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 27 का बाकायदा डेरिवेशन है, उसको कराना, लेकिन महाबेवकूफी से हमें सीधा रखना होता है इसको। वो कहता है गोले संधारित्र है, देखो ऐसे, ए, ये लो, ये संधारित्र मान लो, इसका प्लस मान लो, इसका माइनस मान लो, क्या फर्क पड़ता है। एक की त्रिज्या 50 सेंटीमीटर है, दो 60 सेंटीमीटर है, इसमें मीडियम जो भर रखा आपने कितने का है, ये 6 का है, तो इसकी धारिता बताओ। दोस्तों सिंपल सी बात है, धारिता फॉर्मूला होगा C equal to four pi epsilon zero K A B upon B minus, अभी बी माइनस ए है, ए माइनस मतलब बड़ा माइनस छोटा, क्योंकि सी के नेगेटिव नहीं होता, सीधी सी बात है, बुद्धि की जरूरत नहीं है यार, बड़ा माइनस छोटा आएगा क्योंकि सी के नेगेटिव में नहीं आता है। वैल्यू पुट कर दो तो four pi epsilon zero K A B बटे बी माइनस ए। ओके, गुणा भाग कर लो मेरे हिसाब से करके बताऊंगा, इसका आंसर दोस्तों फर्स्ट आ रहा है, याद कर ले भाई, इसको बोलते हैं गोले संधारित्र। साफ कहता है अगला, इनर अलग है, आउटर अलग है, स्फेरिकल कैपेसिटर का मास्टर फॉर्मूला है ये, और के यदि हवा भरी हुई है तो के की एक कर दो, क्योंकि एयर का के वन होता है। अब बी माइनस ए या ए माइनस बी बुद्धा नहीं, बड़ा माइनस छोटा, क्योंकि सी नेगेटिव में नहीं होता है। Thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 28 NEET के एग्जाम में आ चुका भाई, थोड़ा सा लेंदी होता है इसका कैलकुलेशन, लेकिन है बहुत अच्छा क्वेश्चन। देखो दोस्तों क्वेश्चन क्या है, वो कहता है समांतर प्लेट संधारित्र एरिया ए है, डी है, सी है, उसमें तीन अलग अलग डाइइलेक्ट्रिक भर दें, के वन, के टू, के थ्री। अब यदि केवल एक माध्यम भरें जिससे धारिता सी प्राप्त करनी हो तो बताओ उसका ओवरऑल के क्या होगा। खाली कर भैया। देखो डियर, ये मैं आपके सामने क्वेश्चन बनाता हूं, ये एक कंप्लीट कैपेसिटर है, माना उसमें कोई एक कॉमन मीडियम भरा हुआ है जिसका डाई इलेक्ट्रिक कोएफिशिएंट के है, वो एयर है तो एक हो सकता है, हम क्यों कहें एयर है, हम कहते हैं के भरा हुआ है। तो दोस्तों इसकी जो इफिशियंसी है वो है K epsilon zero A by D, this is resultant capacity. Clear? अब देख कलर चेंज करके तेरी बात करूं मैं, ये ऐसे आधे में बंदे ने भर दिया के वन तो ये सी वन हो गया, इसमें भर दिया बंदे ने के टू तो ये सी टू हो गया, यहां भर दिया के थ्री तो ये सी थ्री हो गया, ये आधा ये आधा। अब तो खुद देख सी वन क्या होगा, सी वन होगा epsilon zero A by D multiply K one, A भी ए बाई टू और डी भी D by two, colour change करेंगे, ओके ये कट गया, तो सी वन की वैल्यू क्या आ गई, epsilon zero A by D multiply K one. तो दोस्तों सेम सी टू की आ जाएगी, epsilon zero A D multiply K two, बोलो हाँ या ना। अब आप आ जाओ के थ्री में, तो के सी थ्री में क्या करोगे, epsilon zero A D K three. तो भाई ए तो पूरा काम आ रहा है, डी आधा काम आ रहा है, तो डी आधा करोगे तो एक दो ऊपर चला जाएगा, तो सी थ्री इक्वल टू आ गया epsilon zero A D two K three, इसके साथ ले लो टू के थ्री को लो जी, तो मेरा अब तक का कॉन्सेप्ट था, मेरा C1 आ गया, मेरा C2 आ गया और मेरा C3 आ गया। ठीक है डियर, अब मैं इस सिस्टम को एक बार यहां डिलीट मार देता हूं। तो ये जो फिगर है, अब आप खुद देख लेना अपने क्वेश्चन में, ये इस प्रकार से हो गया। क्या कि ये C1 और C2 तो कौन से क्रम में आ गए, पैरेलल क्रम में, और दोस्तों इस C3 इसके कौन से क्रम में आ गया, सीरीज में आ गया। बस ये मान लो कि ये Y है और ये एक्स है। अब आपको एक्स और Y का एक रिजल्ट निकालना है, सीधी सी बात ये। तो C1 C2 कौन से क्रम में है, सीरीज में, तो पैरेलल काम आएगा C1 one by C one plus C two, ये है C3 में। तो इसका दोस्तों तो रिजल्टेंट C है वो क्या बनेगा, C1 plus C two plus one by C three. C किसका है, रिजल्टेंट का है। ओके डियर, वो क्या होता है अपन जानते हैं, epsilon zero, epsilon zero A K D. बस अब दोस्तों इन सबको अपन पूर्व उठाएंगे तो C1 की जगह मैं क्या लिख सकता हूं, C K one, C two पे क्या लिख सकता हूं, C के टू, और यहां मैं लिख दूंगा टू सी के थ्री। इसको मैं C कह दूं तो दोस्तों आंसर बन जाएगा एक one upon K, K one plus K two upon one by two K three. मेरे हिसाब से बहुत प्यारा क्वेश्चन हो गया अपने आप में। ओके थैंक यू दोस्तों। इस क्वेश्चन में तो जिस बंदे को गुणोत्तर श्रेणी आती है ना, ज्योमेट्रिकल सीरीज आती है, उसको कोई दिक्कत नहीं है। तो इस क्वेश्चन जाता हूं बाद में, पहले मैं ज्योमेट्रिकल सीरीज की बात करता हूं। माना एक संख्या एक है, फिर वन बाई टू है, फिर वन बाई फोर है, फिर वन बाई एट है, फिर वन बाई सिक्सटीन है। तो इसका जो सम होगा ना वो होता है A upon one minus R. A is first number, R is geometrical mean. वो दोस्तों एक्चुअल में यहां पर क्या आर इक्वल टू क्या है, वन बाई टू। कैसे, ये one by two, one by two से करो one by four, one by two से वन बाई एट हो गया ना। तो आर या वन बाई टू है, और एक शर्त है इसकी, ये तभी काम आता है जब आर वन से कम होता है। ये ज्योमेट्रिकल सीरीज की बात कर रहा हूं, मैं बोल रहा हूं क्वेश्चन को एक बार कि एक, one by two, one by four, one by eight, one by sixteen, तो ए तो है वन, आर या वन बाई टू है, बट ये फॉर्मूला अप्लाई तभी होगा ना जब आर लेस देन वन है। तेरे बहुत काम की चीज है। अब देख, ये तेरा सी लड़के, ये तेरा C by two, C by four हो गया बस, C by eight, C by sixteen, बस। अब सी का मान क्या है, एक, तो ये ले भैया S equal to one upon one minus two. तो दोस्तों ये आंसर क्या आ गया तेरा, टू सी, सी कितना वन माइक्रोफेरेड, आंसर क्या आ गया दो माइक्रोफेरेड। तो जिसको गुणोत्तर श्रेणी आती है, ज्योमेट्रिकल सीरीज आती है, उसके लिए कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ओके थैंक यू. हाँ डियर, थर्टी नंबर क्वेश्चन जो है ना, आगे भी तीन चार क्वेश्चन जो मैं देखिए वहां कुछ कॉन्सेप्ट काम आ रहे हैं। ये कॉन्सेप्ट कैपेसिटर में तो थोड़े से आदमी को रट्टे मारने पड़ते हैं। यदि इन्हीं कॉन्सेप्ट को मैं लेके आ जाऊं रेजिस्टेंस के अंदर, प्रतिरोध में, जो आप सब जानते हो। देखो डियर, पेज खाली करना भाई। प्रतिरोध में क्या होता है, आप सब जानते हो ऐसे कि दो प्रतिरोध हैं, ये मानो कि बैटरी लगी हुई है, तो हम सब जानते हैं कि यह I इक्वल होती है, जैसे आर वन है या आप जानते हो कि are to है, इसके टर्मिनल से वी वन आ गया, यहाँ वी टू आ गया, तो हम सब कहते हैं दोस्तों स्पष्ट है V equal to V one plus V two. यहां सीरीज में करंट सेम होता है और पैरेलल में वोल्टेज सेम होता है, वोल्टेज डिफरेंस बोलेंगे, सेम होता है। अब आप एक बात जानते हो डियर कि I इक्वल टू क्या होता है, D Q by D T. बस एक बात थोड़ा गांठ मान ले, वहां चार्ज फ्लो होता है इसलिए करंट सेम है, यहां चार्ज स्टोर होता है। तो आप इस बात को ऐसे याद कर सकते हो कि प्रतिरोध में श्रेणी क्रम में धारा समान होती है, लेकिन इसमें यदि संधारित्र लगे हुए हैं तो सब में आवेश की मात्रा समान होगी। और पैरेलल में कोई कंफ्यूजन है ही नहीं, वहां भी वोल्टेज डिफरेंस इक्वल है, यहां भी वोल्टेज डिफरेंस इक्वल है। ओके, ये चीज मेरे काम आती है। ओके, थैंक यू. हाँ, तो अब हम क्वेश्चन थर्टी पे आते हैं। देखो, अच्छा एक सब जानते हो ना, R R R one R two जुड़े हो सीरीज में तो result R one plus R two होता है, बट कैपेसिटर में सीरीज है तो one by C one plus one by C two होता है। यानी रेजिस्टेंस का सीरीज कैपेसिटर के पैरेलल में काम आता है, रेजिस्टेंस का पैरेलल कैपेसिटर के सीरीज में काम आता है। ये इतना तो आप सब जानते हो आप लोग। अब जो क्या कहता है दोस्तों, तीन और छह कौन से क्रम में है, पैरेलल, तो कितना होगा नाइन, क्यों रेजिस्टेंस कौन काम आएगा, सीरीज। तो ले मैं तेरे लिए एक बात कर दूं, तो इसका मतलब क्या है कि ये दो कैपेसिटर हो गए, ऐसे देख, ऐसे ए ये ले, ऐसे ले ले, ये तेरा ट्वेल्व वोल्ट, ये तेरा चार पॉइंट पांच माइक्रोफेरेड और ये तेरा नौ माइक्रोफेरेड। ठीक है डियर। अब ये ट्वेल्व वोल्ट है ना, इसका एक हिस्सा यहां खर्च होगा और एक हिस्सा यहां खर्च होगा, ये कॉमन सेंस की बात है। किरचॉफ का नियम है क्या, ऊर्जा ना नष्ट होती है ना ऊर्जा पैदा होती है। तो अब दोस्तों इसके सिरों पे V1, इसके सिरों पे V2, लेकिन लेकिन यदि यही, सुन बच्चे, यही दो रेजिस्टेंस जुड़े होते तो तू क्या कहता कि I समान है, तो V इक्वल टू क्या करते हैं अपन, I R, बस। तो यहां पर दोस्तों क्या कर देंगे, Q equal to C V, clear, Q equal to C V, यानी C1 है V1 equal to C two V two, यूं कह सकता हूं C1 by C two equal to V two by V one, यानी C1 C2 का V1 V2 का रेशियो है वो C के इनवर्स होता है। इनवर्स का मतलब ये एक अनुपात दो है तो V क्या होगा, दो अनुपात एक हो जाएगा। अब 18 का दो अनुपात क्या होता है, आठ और चार, कॉमन सेंस की बात है, इतना तो बोलना ही पड़ेगा भाई, चार आठ, ठीक है डियर। तो आठ का मतलब दो, तो इस पे तो आठ आ जाएगा, इस पे चार आ जाएगा। क्या पूछता है, इसका आंसर क्या आ गया, आठ वोल्ट। रटा मत मार, प्रतिरोध के साथ थोड़ा सा समझ, वहां आई सेम कर दे या क्यू सेम कर दे, पैरेलल कॉम्बिनेशन में वहां भी वोल्टेज डिफरेंस सेम है, यहां भी वोल्टेज डिफरेंस सेम है। ओके, थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 31 पैरेलल कैपेसिटर का सबसे प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में आने की पूरी संभावनाएं हैं। हम सब जानते हैं दोस्तों कि ये कोई कैपेसिटर है, जानते हो ये प्लस होता है, ये माइनस है, ये कहने की बात ही नहीं है इस। अब यदि यहां कोई अपन ऐसा मीडियम भर देते हैं, ध्यान है ना, कोई के मीडियम जिसकी मोटाई टी है, माना पहले कुल विड्थ क्या थी डी, तो इसमें क्या है कि टोटल पहले डी दूरी थी जिसमें एयर भरी हुई थी, अब आपने टी मोटाई में के भर दिया तो एयर कितने बच गई डी माइनस टी में। तो थोड़ा सा जान चाहूं क्लास का मैं, इसका जो फॉर्मूला बनता है ना डियर, वो एक्चुअल में ऐसे बनता है, C equal to epsilon zero upon A by D. Hello ना, रियल फॉर्मूला है डी बाई के। ये तरीका मेरा एक, जिस दूरी में जो माध्यम भरा हुआ उसको डिवाइड कर दे। अब पूरे में एयर भरी हुई है तो एयर का के क्या होता है वन। हेलो, एयर का के क्या होता है वन, इसलिए वन हो जाता है बस। अब रट्टा क्यों मार रहा है, तो आजा, तो C equal to epsilon zero A, देख डी माइनस टी में तो तू के वन से डिवाइड कर, और टी में, सॉरी इसमें डी मोटाई में तू डिवाइड कर दे के टू से। माना कि डी माइनस टी में के वन भरा हुआ है और डी में क्या भरा हुआ है, डी टी मोटाई में, टी मोटाई में क्या भरा हुआ है, के टू भरा हुआ है। बस ले, मैं तेरे लिए, मैं क्यों तेरे लिए समझा रहा हूं, एप्सिलॉन जीरो ए। अब डी माइनस टी में कौन भरी हुई, एयर, तो एयर का वन हो गया। और दोस्तों ये तो फॉर्मूला क्या आ गया, टी बाई के। तो मैं सीधा भी लिख सकता था इसको, लेकिन थोड़ा सा मेरा साथ दे। ये फॉर्मूला होता है epsilon zero A D by K. K is a dielectric medium, air भरी हुई थी, ए कर दिया। अब यहां खुद देखो टोटल क्या है डी, टी में क्या भर दिया मीडियम, इसको मैं के एक बार के बोल रहा हूं, तो एयर कितने बचा डी माइनस टी में, इसको तो के वन कह दे, इसको तू के टू कह दे। ये तेरे को दिक्कत आ रही है समझने में तो इसको तो ऐसे कह देना टी अपॉन ये ले के टू, दोबारा लिख दिया मैं तेरे को। के वन कौन है वन, के टू कौन है के, ये तेरा फॉर्मूला बन गया। बोल हाँ या ना, ठीक है डियर, पेज खाली करना एक बार। दोस्तों ऐसे ही आप जानते हो कि यदि वो कई बार कहता हो ना कि टी वन में के वन भर दिया, टी टू में के टू भर दिया, टी थ्री में के थ्री भर दिया, और T one T two T three का जोड़ और डी के बराबर है, तो डी खत्म हो जाता है, याद करो। तो फॉर्मूला बनता है T one upon K one upon T two K two T three K three plus dash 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 dash. Simple बात, क्लियर? यहां तक बात पड़ी, ओके थैंक यू। हाँ डियर, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में आते हैं। क्या कहता है कि एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है जिसकी बीच की दूरी डी है। अब वो कहता है कि two by three D distance जो है ना, वो किसी टी डाइलेक्ट्रिक कोफिशिएंट से भर दी उसने, ठीक है जी। तो कैपेसिटी बढ़ती है, कॉमन सेंस की बात है, अपन जानते हैं जितना के बढ़ाओ उतनी कैपेसिटी बढ़ती है, तो वो बढ़ के सेवन बाई सिक्स गुना हो गई। तो कहता है बताओ वो के की वैल्यू क्या है। ओके, पेज खाली कर ले, तेरी सिंपल सी बात करता हूं, ए इधर आ जा।
ये कोई कैपेसिटर है दोस्तों, इसकी कैपेसिटी है epsilon zero A by D, बोल हाँ या ना। अब वो कहता है तेरे सामने कि उसमें कोई मैं मीडियम भर दूं, कितना भर दूं रे, D equal to two by three D. D क्या है, टोटल डी है। तो तेरी कैपेसिटी जो सेवन बाई सी डैश है वो क्या होती है, सेवन बाई, मैंने क्वेश्चन बनाना, क्वेश्चन दिखा रहा, देखिए रहा, देखिए रहा, सेवन बाई सिक्स हो गया। चलो वापस आ। तो दोस्तों अगला साफ कहता है कि ये तेरी कैपेसिटी बन जाती है। इसका फॉर्मूला क्या बनता है, अब तो यार रटा क्यों मार रहा है, तू खुद बता। टोटल मोटाई क्या थी, डी। हेलो बच्चे, टोटल मोटाई क्या थी, डी। एयर कितने में बचा, एयर बचा डी माइनस टी में, इसको तो एक से डिवाइड कर दे। और मीडियम कितने में बचा, तू खुद कह रहा है एयर कितने में बचा, डी माइनस टी में। और तेरे सामने सामने मीडियम कितने में भरा है, ये रहा टू बाई थ्री डी में। तो बच्चे टू बाई थ्री डी, इसमें किसका भाग दे दे भैया, के का भाग दे दे, इसको डिवाइड किससे कर दे, के से कर दे। ओके, अब तेरे सामने टी कितना है, टू बाई थ्री डी। अपन एक स्टेप और कर लेते हैं, ले मैं कलर चेंज कर लूं तेरे लिए, तो आजा seven epsilon zero A by six D equal to epsilon zero D तो डी है, टी क्या है वो रहा, बोल बोल भाई, टू डी बाई थ्री, और ये तेरा क्या है टू डी बाई थ्री के, बोलो हाँ या ना, कोई दिक्कत बच्चे? Epsilon zero A, epsilon zero A इसमें से कैंसिल आउट कर दे, थोड़ा सा तेरे लिए मैं और सही सॉल्यूशन कर दूं। ये क्या बच गया है, seven by six, okay dear, seven by six D, ओ लड़के seven by six D equal to ऊपर वन है, ये तेरा एक है, एक में से minus two D by three गया तो क्या बचा डी बाई थ्री, आ जा साथ है मेरा, ये क्या बचा डी बाई थ्री, ये क्या बचा तेरा टू डी बाई थ्री के। अब मैं इसको मिटा दूं, ये तू देख चुका है, पूरा गुणा कर रहा हूं तेरे लिए मैं। तो seven upon six D equal to one, एक काम कर बच्चे, डी बाई थ्री इसमें से तू बाहर निकाल ले, निकाल लेगा तो क्या बचा भाई वन प्लस टू बाई के, देख ले डी बाई थ्री बाहर निकाला ना तो वन प्लस टू बाई के। अब देख तू इस डी को डी से कैंसिल आउट कर दे, ठीक है डियर, ये थ्री तेरा कहां चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, ये seven plus fourteen upon के, और ये तेरा क्या हो जाएगा भाई छत्ती अठारह। ओके डियर, ठीक है डियर, अब सोल्व कर ले इसको, फोर्टीन बाई के एट्टीन माइनस सेवन कितना बचा इलेवन, तो तेरे सामने सामने क्या आ गया फोर्टीन अपॉन इलेवन, चौदह बट्टे ग्यारह। आंसर आ जाए भैया एक मिनट, ए फोर्टीन अपॉन इलेवन, ए ये ले फोर्टीन अपॉन इलेवन।
देख रट्टा नहीं मारना, C equal to epsilon zero A by D, तो वो एक्चुअली डी बाई के मान ले, बस जो है उतना भर दे पूरा। Thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 32 को पढ़ें ध्यान से देखो। अगला कहता है लार्ज कंडक्टिंग प्लेट है सरफेस चार्ज डेंसिटी, इसको अपन ज्यादा सिग्मा कहते हैं। The electrostatic energy stored in a cubical volume of side 1 centimetre in front, एक सेंटीमीटर के क्यूब में स्टोर्ड एनर्जी चाहिए। देखो मैं जानता हूं एनर्जी की जो डेंसिटी है वो होती है सिग्मा स्क्वायर बटे टू एप्सिलॉन जीरो। मुझे टोटल चाहिए ना डियर, टोटल का मतलब मुझे किसी एरिया में चाहिए, तो मैं क्या करूंगा sigma square two epsilon zero multiply V करना पड़ेगा मेरे को इसको। ओके, क्योंकि डेंसिटी का मतलब क्या होता है यूनिट में, वो यूनिट एरिया हो सकता है, यूनिट सरफेस हो सकता है, यूनिट लेंथ हो सकती है, डिपेंड करता है आपका यूनिट क्या है। ओके डियर, बस अब एक बात सुनना, इसमें थोड़ा सा इजी करने के लिए मैं एक काम करता हूं, इसको 2 पाई से ऊपर मल्टीप्लाई कर देता हूं, 2 पाई नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूं, वी मेरा रहेगा, ये 4 पाई एप्सिलॉन जीरो हो गया। बस पहले पड़ी 1 अपॉन फोर पाई एप्सिलॉन जीरो, वो क्या बन गया के, भूल गया क्या, K equal to 1 upon four pi epsilon zero. तो डियर तेरा क्या बन गया sigma square 2 pi K and V. Okay, मैं तेरे लिए कर रहा हूं सारा काम ये। ओके, अब सिग्मा स्क्वायर दे क्या है ten to power minus four, तो क्या हो गया ten to power minus eight. ये तेरा 2 पाई, पाई की वैल्यू क्या है 3.14, के की वैल्यू क्या है 9 multiply ten to power nine. Volume क्या है सेंटीमीटर क्यूब, लड़के सेंटीमीटर क्यूब को मीटर क्यूब में चेंज करना है तो किससे मल्टीप्लाई कर दे टेन टू पावर माइनस सिक्स से। बस अब इसको तो गुणा भाग कर ले तो तेरे सामने सामने आएगा यार। देखे 9 को 2 से गुणा कर कितना आया 18, 18 को इससे गुणा करेगा 18 को 3 से तो चौवन छप, ये आंसर आ गया five point six ten to power minus four. देख ये फॉर्मूला है एनर्जी डेंसिटी का, मुझे किसमें चाहिए सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम में चाहिए तो मैं वी से मल्टीप्लाई कर दूंगा। अगला मुझे डेंसिटी पूछता, ऊर्जा का घनत्व पूछता तो मैं इसको यूनिट निकाल देता। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 33, फिर वैसा ही क्वेश्चन हो गया 31 जैसा। आप खुद देखो, एक 100 वोल्ट की बैटरी को दो एक समान प्लेट संधारित्र पे जोड़ दिया। एक मिनट सुनो जी, ये दोनों एक जैसे कैपेसिटर हैं, इसके मैंने एक 100 वोल्ट की बैटरी लगाई तो आप खुद क्या कहोगे, चलो यहां आपको याद नहीं भूल जाओ, ये तो सबको याद है ना कि ये भी आर और ये भी आर, और यहां मैं कहूं 100 वोल्ट की बैटरी है तो आप फट कर दोगे सर ये तो कुछ नहीं है, 50 वोल्ट 50 वोल्ट बोलते हो ना। भाई आर आर को मैं जोड़ता हूं सीरीज में इक्वल को तो पूरा वही बात इसके साथ मैंने कहा ना, जैसे वहां आर होता है वैसे सी होता है, तो इसके सिरों पे कितना आ गया 50 वोल्ट, इसके सिरों पे क्या आएगा 50 वोल्ट। अब तो कुछ भी कर ले, यहां कितना ही जोड़ दे करंट अलग अलग नहीं हो सकती, तो यहां दोनों का चार्ज अलग अलग नहीं हो सकता। तो सीधा सा वही तरीका है, Q इक्वल टू क्या है वही CV, यानी C, C V equal to C V V one, C one V one, C two V two. कहने का मतलब है C V equal to constant, कहने का मतलब है वी इनवर्सली प्रोपोर्शनल सी हो गया। अब तू खुद कहता है यदि दूसरे में चार के का कोई मीडियम भर दें लड़के, के इक्वल टू चार भर दें, तो अपन जानते हैं C dash epsilon zero A D multiply K. दोस्तों सी चार गुना बढ़ गया, देख सी चार गुना बढ़ गया तो वी चार गुना घट गया, तो जिसमें मीडियम भरा है वो बीस वोल्ट पे आ गया, बाकी अच्छा चार ए का रेशियो आएगा तो सौ है, रेशियो क्या होगा चार ए का अस्सी बीस, तो आपके सामने आंसर क्या आ गया दोस्तों अस्सी वोल्ट और बीस वोल्ट। फर्स्ट पे तो क्या आएगा अस्सी वोल्ट, सेकंड पे क्या आएगा बीस वोल्ट। तो साफ है देखो आपने पदार्थ दूसरे के अंदर भरा है, तो आंसर क्या हो गया अस्सी वोल्ट और बीस वोल्ट। ध्यान दे प्रतिरोध के साथ कंपेयर कर लो, ज्यादा इजी है। ओके थैंक यू। देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर को करने के कुछ लोग अलग तरीके से करते हैं, पर मैं एक बात ध्यान बताऊं आपको, ऐसे बहुत सारे गोले बने होना तो बीच के गोले कोई काम नहीं आते हैं। बस ये फर्स्ट गोला, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, इसमें जितना प्लस उतना माइनस है, तो इसकी रेडियस क्या है ए, इसकी क्या है सी। तो दोस्तों भूल जाओ बीच वाले को, ये इतना बड़ा छोड़ो यार आप तो, ए, ये ए और ये सी, बस इसकी कैपेसिटी जानते हो four pi epsilon zero A multiply C, बड़ा माइनस छोटा, कौन सा है ये ना, ये ले दो तीन कितने हो बीच की प्लेट है, बीच की प्लेटें खत्म कर दो, पहली प्लेट और last plate. Thank you okay. हाँ डियर क्वेश्चन थर्टी फाइव, आप क्वेश्चन पढ़ो पूरा, पढ़ लिया। सिंपल क्वेश्चन है, माना पहले कोई कैपेसिटर है, उसकी कैपेसिटी सी है, अब वो अगला कहता है कि उसके A four, A by four area में के भर दिया, तो बाकी बचे हुए में ए कॉमन सेंस की बात है, तो इसका जो इक्विवेलेंट हो गया, इक्विवेलेंट कैपेसिटी क्या है, पेज खाली कर लें। तो इक्विवेलेंट कैपेसिटी की बात दोस्तों करें तो आप देखो पहले आपका ये, ये है, डिस्टेंस आपकी डी है, एरिया आपका ए है, तो सी इक्वल टू है epsilon zero A by D, बोलो हाँ या ना। अब डियर अपना कलर चेंज कर लें इसका, अगला साफ कह रहा है भैया यह है A by four, A by four में क्या भर दिया आपने के, तो पीछे अपना आप कितना बच गया थ्री ए बाई फोर, कोई कहने की बात ही नहीं। यहां क्या भरी हुई है, एयर भरी हुई है। ओके, अब ये दोनों कौन से कॉम्बिनेशन में हो, इसको आप एक काम करो, इसको आप सी वन कह दो, इसको आप सी टू कह दो, ठीक है। लो मैं लिख दूं फॉर्मूला, तो डियर ये अपने आप में इस प्रकार से दोनों पैरेलल ऐड हो गए, ये ले, ये सी वन ये सी टू, बोला है ना, बहुत आराम से सी वन सी टू हो गए। अब देख अपन इसको यहां कलर चेंज करके कर लेते तेरे लिए। ये सी वन क्या होगा, सी वन की फॉर्मूला क्या होगा, epsilon zero A by four D, बोल हाँ या ना।
इसका हो गया मल्टीप्लाई के। और इसकी बात करें तो इसमें क्या आएगा, C two equal to epsilon zero three A by four D. K यहां पर क्या है, एयर है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब इसको मॉडिफाई करें अपने, तो तू खुद देख सी वन इक्वल टू क्या है, epsilon zero A by D क्या होता है, सी होता है। तो सी वन इक्वल टू क्या है, के सी अपॉन फोर, बोल हाँ या ना। और तेरा सी टू क्या है, ए एप्सिलॉन जीरो ए, ये क्या है, सी। तो ये तेरा कितना बढ़ गया है, थ्री सी बाई फोर। ठीक है डियर। अब ये दोनों कौन से कॉम्बिनेशन में है, पैरेलल है, तो कैपेसिटर का पैरेलल है, रेजिस्टेंस का सीरीज। तो दोस्तों सीधे सीधे फॉर्मूला है K C by four plus three C by four. अब आगे भी करूं क्या यार, सी बाहर निकाल ले, सी बाई फोर बाहर निकाल ले, के प्लस थ्री, आजा आंसर आजा, ए ये सब मिटा दे, ए मिटा दूं, ये ले K plus three C by four. Okay thank you. आजा डियर थर्टी सिक्स में देख भैया, यहाँ का सीरीज रेजिस्टेंस का पैरेलल, देख तू खुद देख, तो क्या चाहिए क्वेश्चन पढ़ ले, ए और बी के बीच इक्विवेलेंट कैपेसिटी चाहिए। देख सी टू कितने का है, छह का, सी वन कितने का है, तीन का। देखिए छह और तीन कौन से ऑर्डर में है, सीरीज, तो रूल किसका लगेगा, पैरेलल का। याद है रूल क्या होता है पैरेलल का, R one multiply R two upon R one plus R two. मैं बात वैसे करूंगा आर की भाषा में, तो छह मल्टीप्लाई तीन अपॉन छह प्लस तीन, छह तीन अठारह बट्टे नौ दो, तो ये कितना हुआ है दो। सी थ्री ऑलरेडी क्या है दो, ये फिर क्या हो गया दो, तो दो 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 कौन से क्रम में, पैरेलल। रूल किसका आएगा, सीरीज का। तो दोस्तों ये सारी दुकान कितने की हो गई, छह की हो गई, ये सारी दुकान होगी छह माइक्रोफेरेड की। ये तेरा C two, C two, C two कितने का है, छह, छह छह कितने हो गए बारह। ये तेरा दुकान कितने की होगी भैया, बारह। अब बारह और छह कौन से में, सीरीज में। रूल किसका आएगा, पैरेलल। तो बारह मल्टीप्लाई छह अपॉन बारह प्लस छह, बारह छह बहत्तर, बारह छह अठारह, अठारह चौक बहत्तर। अरे यार टेबल याद होनी चाहिए उंगली पे, आंसर आ गया। ओके thank you दोस्तों। इसमें अपन बिल्कुल कहीं गुणा भाग नहीं करेंगे, सिंपल आप मेरे साथ साथ चलते जाओ। लो देखो जान दो, ये दो और दो कौन से क्रम में है, सीरीज में। रूल क्या लगेगा, पैरेलल का। तो दो और दो कितने हो गए, एक। अब ये एक और एक कौन से क्रम में है, पैरेलल में, तो रूल किसका आएगा, सीरीज का। तो एक और एक कितना हो गया, दो। फिर वो दो और दो कौन से क्रम में आ गए, सीरीज में। रूल क्या लगेगा, पैरेलल क्या हो गया, एक। अब ये एक और एक कौन से क्रम में आ गए, पैरेलल में, तो एक और एक कितने हो गए, ओके थैंक यू। एक सिंपल क्वेश्चन, पेपर में कुछ क्वेश्चन सिंपल डालने होते हैं। साहब कहता दोस्तों वन मीटर के किसी गोलीय चालक की धारिता भूल गए क्या रहे, C equal to four pi epsilon zero R यार।
ओके, बस क्या करूं इसको? अरे भाई फोर पाई में क्या होता है, वन बाई के, तो ये तेरा वन बाई के क्या होगा, nine multiply ten to power nine, R कितना भैया वन मीटर, बस सीधी सी बात है यार। इसको ऊपर ले जा तो ये वन बाई नाइन को तू डिवाइड करेगा तो वन पॉइंट वन आएगा, तो one point one multiply ten to power minus nine, तो सॉरी वन पॉइंट वन, तो वन पॉइंट वन मिलाएंगे तो माइनस टेन हो जाएगा, फर्स्ट आंसर हो गया, डिवाइड तो करना है। Okay thank you dear. Question number thirty nine देखो आप, जो क्या कहता है, परिपथ में टेन माइक्रोफेरेड का कैपेसिटर है जो शुरू में डिस्चार्ज टोटली, कुंजी एस को दबाने के लंबे कुछ समय पश्चात उसमें कितनी ऊर्जा संग्रहित होगी। देखो मैं एक बात बताऊं आपको, यहां पर अपन इमरजेंसी लाइट को या मोबाइल को हम लगाते हैं चार्जर पे, चार्जर पे लगाते हैं तो आप देखो कि 100% चार्ज होने के बाद वो अपने आप ऑटो कट हो जाता है। ध्यान देना इस चीज का, ऐसा नहीं कि उसके बाद रात पर लगा रहा हो हमारा मोबाइल, करंट फ्लो नहीं होती। कहने का मतलब है जैसे कैपेसिटर फुली चार्ज हो जाएगा करंट फ्लो होना बंद हो जाएगी, तो करंट फ्लो बंद होगी तो यहां तो ऊर्जा है नहीं, सारी ऊर्जा दोस्तों सारा पोर्ट इस पे आ जाएगा और ये हो जाएगा half C V square. Logic समझ रहा है इसमें। वैसे जब मोबाइल का चार्जर है ना, मोबाइल चार्ज लगा लो, वही बात फिर बोल दूं एक बार में, तो फुली चार्ज होने के बाद करंट बना बंद हो जाती है, बस। गुणा भाग करूं क्या, तो कर दे यार। सी कितना है ten multiply ten to minus six, V कितना है हंड्रेड, तो ये तेरे सामने सामने आ गया ये पांच, तो दोस्तों ये पांच multiply ten to power minus four, या उसमें बात करना चाहो तो वो पांच, एक ही बात होती है, कोई चेंज किया ही नहीं अगले ने, माइक्रोजूल बोल दो। Thank you. हाँ डियर, क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखें आप लोग, ठीक है। क्वेश्चन फोर्टी का मतलब ये है कि कैपेसिटर को रेजिस्टेंस के थ्रू डिस्चार्ज करना है। बताओ क्या है, हमारे घर की इमरजेंसी बैटरी है जिसको रात को हम चार्ज कर लेते हैं, सॉरी दिन में चार्ज कर लेते हैं, रात को काम ले लेते हैं, या मोबाइल की बैटरी मान लो चार्ज कर लेते हैं और फिर उसको डिस्चार्ज करते हैं। इसका मैं डायग्राम बनाना चाहूँ तो आप ये मान लो कि ये कोई की है और ये आपका रेजिस्टेंस है जिसके थ्रू ये डिस्चार्ज हो रही है। यहां दोस्तों एक शब्द आएगा टाइम कोफिशिएंट। देखो टो होता है, यदि आरसी है तो टो दोस्तों आरसी के बराबर होता है, एल और कहीं जुड़ा हुआ है आर तो ये एल आर होता है, या दोस्तों एक होता है रूट एल सी। ये तीनों ही सर्किट के टाइम कोफिशिएंट कहलाते हैं। दिमाग में बात आ गई तो बोल दी, एसी के सर्किट बहुत काम आएगा। और डिस्चार्जिंग चार्जिंग, कभी कोयल की डिस्चार्जिंग चार्जिंग आएगी, कभी कैपेसिटी डिस्चार्ज चार्जिंग आएगी। और डिस्चार्जिंग किसके थ्रू होती है, कहीं ना कहीं आर चाहिए, बिना आर के आप डिस्चार्ज चार्ज कर सकते ही नहीं, क्योंकि उसके बिना आप डिस्चार्ज कहां करोगे उसको। ये तीन टाइम कोफिशिएंट आ गए। ये मैंने इस टॉपिक थोड़ी सी बाहर की बात थी जो आपके साथ करनी चाहिए। ओके डियर, अब मैं इस क्वेश्चन में आ जाता हूं। तो इसकी जो डिस्चार्जिंग करंट है वो है I equal to minus I dot E की पावर टी नीटा, बट इसने टो को नीटा बोल दिया, नीटा हो गया।
अब कहता है कि पावर लॉस में इसका क्या होगा, तो कोई दिक्कत नहीं। पावर लॉस क्या होता है? पावर लॉस दोस्तों P equal to I square R, तो इसको आई स्क्वायर करोगे तो ये आपका माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये आई का स्क्वायर ई की power minus T by eta का square multiply R. Okay dear, R को इधर ले ले, मुझे आर से मतलब नहीं है, मुझे टाइम कोएफिशिएंट चाहिए। अब तेरे सामने सामने ये ई की पावर क्या है, टू टी बाई नीटा, लेकिन दोस्तों हमें इसको कंपोनेंट में वैसे जो आवश्यकता चेंज करना है तो ई की power minus T eta by two करना पड़ेगा। तो आप टाइम अपॉन टाइम, क्योंकि ई जो है एक्सपोनेंशियल पावर जो होती है वो डायमेंशन लेस होती है, तो इसकी भी कोई डायमेंशन टी है तो इसकी भी डायमेंशन टी होगी, तो इसका मतलब टी है। दोस्तों यहाँ जो कोफिशिएंट है वो नीटा बाई टू आ गया, आपका आंसर नीटा बाई टू आ गया। ये एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं रे भैया। अब देखो एक तरीका होता है, माना ये क्वेश्चन तुझे पहले बिल्कुल नहीं आता था, अब मैंने तेरे समझा दिया और तेरे समझ में आ गया, तो तू उस बात को लेकर क्यों घूम रहा, मुझे पहले नहीं आता था, बस यही दिक्कत है बच्चे के साथ। अरे भाई नया क्वेश्चन मिल गया, इसको देख ले, एक बार नहीं पढ़े पड़ा, दो बार देख ले, एग्जाम छब्बीस जुलाई की तो है यार। Thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 41 आप देख ले, मैं तो देखा ही हूं, बहुत सिंपल एस्पेक्ट है। जो क्या कहता है, a capacitor is charged by a cell of EMF E and charging battery is then removed. Charge करके दोस्तों बैटरी हटा दी। हेलो दोस्तों, बैटरी हटाने के बाद आप जानते हो कि चार्ज चेंज नहीं होता। एक कैपेसिटर में जब तक बैटरी लगी हुई है तब तक वोल्टेज कांस्टेंट है, बैटरी हटा दी तो चार्ज कांस्टेंट है। अब वो कहता है if an identical capacitor is now insert in the circuit in parallel with the previous capacitor, the potential difference across the new capacitor. दोस्तों कुछ नहीं, अब उसके पास दूसरा कैपेसिटर जोड़ देंगे, बिल्कुल वैसा का वैसा, दोनों को आधा आधा कर दो यार, सीधी सी बात है, सिंपल बात। ओके, हाफ हाफ कर देंगे, दोनों आधा आधा बढ़ जाएगा। Thank you दोस्तों। क्वेश्चन 42, इस डेफिनेशन संधारित्र क्या है? मेरी बहुत अजीब परिभाषा संधारित्र, संधारित्र क्या है? क्या है कैपेसिटर? कैपेसिटर एक वो मटका है जो चार्ज इकट्ठे, जब मटका पानी भरता है ना, वैसे कैपेसिटर वो मटका जो चार्ज भरता है, बड़े फर्क है। मटके पांच किलो का मटका आपने ले लिया, अब बिना मटके की साइज बढ़ाए आप उसमें पानी की मात्रा नहीं बढ़ा सकते। बट कैपेसिटर आप जानते हो के भर दो उतनी गुणा सी बढ़ जाती है। डायलॉग है मेरा, कैपेसिटर एक वो मटका है जो बिना साइज बढ़ाए अपने पेट को बढ़ा लेता है, अपने अंदर स्टोर्ड चार्ज को बढ़ा लेता है। ओके डियर, एक बात और सुनना, तेरे पास एक मटका है, तो उसको नदी में डूबो। यदि मटका पांच किलो का है ना, तो तू नदी में डूबो, चाहे समुद्र में डूबो, चाहे कुएं में डूबो, चाहे थोड़े से पानी में डूबो, वो पांच किलो से ज्यादा पानी इकट्ठा नहीं कर सकता। यानी कैपेसिटर की कैपेसिटी क्या है ये इस बात पर डिपेंड नहीं करता कि बाहर चार्ज क्या है। मटके में पानी कितना आएगा ये इस बात पर डिपेंड करता है कि मटके की साइज क्या है, न कि इस बात पर डिपेंड करता है कि मटका आप किसमें से भर रहे हो, समुद्र से भर रहे हो या झील से भर रहे हो। मेरी बात नहीं पड़ रही आप लोगों के? बस आजा। वो कहता है आवेश पे निर्भर करता है। आवेश से क्या मतलब है? संधारित्र के आवेश और विभव से स्वतंत्र है दोस्तों, कोई लेना देना नहीं है। मटके में कितना पानी आएगा ये मटके पे डिपेंड करता है, नहीं कि इस बात पे डिपेंड करता है कि मटका भर किसमें से रहे हो। ओके, सिंपल फंडा मेरा तो। Thank you. Question number 43 ध्यान से देखना, इसमें एक बात बहुत काम की है। बैटरी लगी हुई हो, डीसी, एसी नहीं होता, डीसी लगी हुई है, कैपेसिटर लगा हुआ है। जैसे आप स्विच ऑन करते हो कैपेसिटर में से करंट बहती है, लेकिन जैसे कैपेसिटर कंप्लीट चार्ज हो जाता है फिर उसमें करंट नहीं बह सकती, वो क्या बन जाएगा? Open circuit. तो यूँ कहते हैं स्विच ऑन करते हो तो होता वो शॉर्ट सर्किट है, और कुछ देर बाद क्या हो जाएगा वो ओपन सर्किट। तो देखो स्विच ऑन करते ही देखो यहां देखो एक करंट चली, एक करंट चली, अब इस करंट के साथ तीन रास्ते हैं, ये पूरी करंट यहां से भाग जाएगी लो जी, तो ये काउंट ही नहीं होंगे। तो दोस्तों आपकी सिंपली I equal to क्या आ गया, E upon R one, E upon R one. अब पहली बात यहां तो ऑब्जेक्ट एक ही है इसलिए अपना आप हो गया। फिर आगे चल, यहां तक हो गया। अब मैं इसको मिटा दूं, फिर तेरे ले आऊं। स्विच ऑन करने कुछ देर बाद, तो कुछ देर बाद क्या होगा दोस्तों, इसमें करंट नहीं बहेगी, इसमें करंट नहीं बहेगी, करंट यहां बहेगी बस केवल आर वन और आर थ्री में। तो दोस्तों अब आई का मान क्या आ जाएगा, E upon R one plus R three, R one plus R three, ये फर्स्ट आंसर हो गया। दो ही बात याद रखना, स्विच ऑन करने के तुरंत बाद तो सारी करंट कहां से गुजर जाएगी, कैपेसिटर से, और स्विच ऑन करने कुछ देर बाद कैपेसिटर एक ओपन सर्किट की भांति काम करेगा, जहां जहां कैपेसिटर है वहां डीसी फ्लो नहीं होगी। Okay, thank you dear. 44 answer तो बड़ा सिंपल है, पर इसकी थोड़ी बहुत व्याख्या कर लेते हैं, इसको एक्सप्लेन कर लेते हैं। देखो ये क्वेश्चन क्या है मैं बताऊं, आप पेज खाली करें। ये एक ऐसा क्वेश्चन है दोस्तों, ये, ये मान लो कि आपका एक कर्व है, ठीक है, ये x इक्वल टू जीरो है और ये x इक्वल टू आपका 3 है। एक प्लेट यहां है जो नेगेटिव पे, अगला खुद कह रहा मैं नहीं कह रहा हूं भाई, और एक प्लेट यहां है जो पॉजिटिव है, और इसके बीच इसने एक डाइइलेक्ट्रिक कोएफिशिएंट भर दिया, बस सीधी सी बात है। ये x जीरो पे नेगेटिव प्लेट है, x इक्वल टू थ्री पे, आप क्वेश्चन देखें x equal to three D, D बोलते हैं कि बात है, थ्री बोल दो, थ्री डी बोल दो, डिस्टेंस थ्री डी होगी, लो थ्री डी कह सकते हैं। अब डियर हम जानते हैं कि अच्छी तरह जानते हैं कि ये हमेशा प्लस से माइनस की ओर होता है। इधर दोस्तों आप जानते हो कि इंटेंसिटी तो बढ़ती है, लेकिन प्लस से माइनस पे आओगे तो वोल्टेज घटता है, किधर, वहां से यहां आने पे, पर हमें तो जीरो से थ्री पे जाना है ना, तो वोल्टेज लगातार चेंज होगा। लेकिन पहला ऑब्जेक्ट दिखाओ आप, पहला ऑब्जेक्ट क्या कह रहा है भाई, पहला ऑब्जेक्ट क्या कह रहा है, the magnetic of the electric field remains the same magnitude. नहीं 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 नहीं, आप जानते हो दोस्तों जब पट्टिका भर दी तो इंटेंसिटी सेम कभी हो ही नहीं सकती। इंटेंसिटी सेम तब होती जब ये मटेरियल नहीं भरते, यहाँ की अलग इंटेंसिटी है और यहाँ की अलग इंटेंसिटी। ओके क्लियर। तो अब क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला स्पष्ट कहता दोस्तों कि साफ है, विद्युत क्षेत्र ये रहा, विद्युत विभव लगातार बढ़ता जाएगा। इसमें काम की बात यह कि नेगेटिव रखा हुआ है जीरो पे, पॉजिटिव रखा है थ्री डी बोल दो, थ्री बोल दो। ओके thank you. ये दोस्तों आखिरी क्वेश्चन है इस टॉपिक का, 45 क्वेश्चन है और कॉन्सेप्ट काफी ठीक है, थोड़ा कूल होकर बैठ जाओ। तो क्या कहता है, सी धारिता के संधारित्र की दो प्लेट पे आवेश, दोस्तों ये Q1 Q2 है, एक बिंदु आवेश Q का मास m है, उसको Q1 आवेश पे मुक्त करके दूसरी प्लेट तक पहुंचाते तो काइनेटिक एनर्जी में चेंज आता है। ये वर्क एनर्जी थ्योरम की बात आई। अब देखो ये Q1 ये Q2, तो तरीका होता है इस पे दोस्तों क्या बचेगा, Q1 plus Q2 by two, और इस पे भी क्या हो जाएगा Q1 plus Q2। ये रूल है, याद कर ले। दो प्लेट है Q1 Q2 charge, तो 100% दोनों का आधा इधर आधा इधर। अब दोस्तों इसके अंदर क्या बचेगा, कुल चार्ज क्या है Q1, इतना इस पे आ गया, तो देख Q1 है minus Q1 plus Q2 by two. देख लड़के टू नीचे ले तो two Q1 minus Q1 minus Q2, तो इतना क्या बच गया है Q1 minus Q2 by two. ध्यान दे क्लास, यानी यहां पर चार्ज क्या आ गया Q1 minus Q two by two, और तू जानता जितना चार्ज यहां है उतना चार्ज इधर माइनस में आ जाएगा, Q1 minus Q two by two. बस इतना ही काम का मुद्दा है, आगे सिंपल है। देखो dear Q1 Q2 charge था, उसका आधा आधा कर दिया, फिर इसमें से इसको माइनस किया तो बचा Q1 minus Q two by two. Capacitor के एक प्लेट पे आप जानते हो प्लस चार है, दूसरे पे क्या होगा माइनस चार। तो पेज खाली करना भैया। हकीकत अब ये हो गया दोस्तों कि ये कैपेसिटर है, इस प्लेट का आवेश है Q1 minus Q2 बटे टू, और इस प्लेट का आवेश है minus Q1 minus Q two बटे टू। ये लो जी। अब डियर यहां से किसी Q charge को यहां से यहां तक लेके जाना है, कोई दिक्कत ही नहीं यार। कार्य बराबर आवेश गुणा विभवांतर, विभवांतर तेरे सामने क्या होता है Q multiply CV, Q multiply CV, बस। तो तेरे सामने भैया V बराबर क्या हो जाएगा Q by C। तो दोस्तों वर्क Q क्या है रे, Q वो रहा Q1 minus Q two upon two upon C, ये आंसर आ गया। तो Q1 minus Q two upon two C. Okay dear, क्योंकि तो आंसर आ गया Q1 minus Q two बट्टे टू सी। वापस क्वेश्चन में आए और इसको आपको इस Q से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना, ये तो रहेगा रहेगा भाई, ये लो, ये तो डीवी का मान आया था ना, इसको Q से मल्टीप्लाई कर दो, वो तो कॉमन सेंस की बात थी यार। आंसर आ जाओ दोस्तों, ये मिटा दें, ए ये लो, तो ये आपके सामने इसका थर्ड आंसर आ गया।
मैं वैसे तो आप इसको रिप्ले करके देख सकते हो, मुद्दे की बात क्या थी, ये मैं खाली करें वापस प्लेट को। देखो इसका प्रश्न ये था, मैं इस प्रश्न को आपके लिए ऐसे दोबारा से बना दूं। यहां माना Q1 आवेश है, यहां Q2 आवेश है, तो ये ऐसे डिवाइड होता है Q1 plus Q2 by two, Q1 plus Q2 by two. अब दोस्तों यहां टोटल Q1 है, बाहर आ गया तो माइनस करके अंदर वो जितना इस पे उतना इस पे नेगेटिव रहेगा, बस सीधी सी बात है। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 18 को लास्ट में सोल्व कर रहे हैं। पूरा पेपर सोल्व करने के बाद पता लगा यार कोई क्वेश्चन आया नहीं कलर कोड पे, इसलिए वहां जो 18 क्वेश्चन था उसको शूट किया और उठाया उसको हमने, और ये कलर कोड पे क्वेश्चन डाल दिया है। क्योंकि कलर कोड पे क्वेश्चन जानते हो, कलर कोड दोस्तों आप मैं, मैं उस पर मैं नहीं मानता कोई टाइम वेस्ट करना है, आप सब जानते हो, इसका आंसर दे रखा है। मैं इस वीडियो के माध्यम इतना कहना चाहता हूँ कि कलर कोड आप एक बार याद कर लेना और एक क्वेश्चन एग्जाम में कलर कोड पे आ जाता है। ओके थैंक यू. हाँ तो बच्चों हो गया फिजिक्स का तेरहवां पंच। देखो इसका पंच कहो चाहे रिवाइज फिजिक्स 40 आवर कहो। ओके डियर, मैं अपील करना चाहता हूं आपसे, 26 जुलाई को आपको 150 160 नंबर फिजिक्स में चाहिए, तो 2013 से लेकर 2019 तक के CLC के टॉपिक वाइज प्रीवियस पेपर के सॉल्यूशन देख लें, फिजिक्स के भी, केमिस्ट्री के, बायो के भी। ओके डियर, ये Physics Punch में 13 आपके पास आ चुके हैं, 7 और आने हैं, 45 क्वेश्चन प्रत्येक टॉपिक में है, तो 900 क्वेश्चन आपको ये लोग दे रहे हैं। इसके अलावा आप सब पता दोस्तों, आपके अपने फिजिक्स ने डेली टेस्ट सीरीज 4 जून को लॉन्च कर दी, चाहे JEE हो चाहे NEET हो 2020 के लिए। प्लीज आप डेली टेस्ट सीरीज फॉलो करें, जो पूरे हिंदुस्तान के बच्चों के लिए फ्री प्लेटफॉर्म पे है। एक टॉपिक एक टेस्ट, दोस्तों मजा आ जाता है, और हर संडे आपका मेजर टेस्ट। ठीक है डियर, ओके, फिर मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ। थैंक यू, जय CLC.